गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हो? हाफ ईयरली ख़त्म हो गए, सबके रिजल्ट भी आ गए होंगे और पता लग गया होगा कि कौन कहाँ पर स्टैंड कर रहा है। क्या कह रहे हो आप? पिछली बार भी यही बोला था। हाँ, तो जब जब तक बोलता रहूँगा बोलता रहूँगा, तुम्हारा सिर खाता रहूँगा। खाना रोज सवेरे खाता है कि नहीं खाता? फिर कल क्यों अब डिनर मत करियो, कल तो रात को डिनर किया ही था तूने। दित्या बेटा मेरी आवाज़ आ रही है आपको?
Yes sir.
जब तक तुम नंबर लेके नहीं आओगे मैं तुम्हारा सिर खाता रहूँगा ऐसे ही। हाफ ईयरली खत्म हो चुके हैं। अब जैसे इंटरवल के बाद पिक्चर के अंदर ट्विस्ट आता है ना, अब समझ लो अकाउंट्स में ट्विस्ट आना शुरू हो जाएगा। ये वाला पहला चैप्टर जो है वो बैंक रिकंसिलेशन का है। उसके बाद जो चैप्टर है डेप्रिसिएशन का, उसके अंदर lot of calculation, lot of working notes, दिमाग का रायता बन जाएगा तुम्हारा, दही फैल जाएगा दिमाग में, बट ध्यान से करना है। इसीलिए जितना हाफ ईयरली से पहले वाला था, इंटरवल से पहले पिक्चर के सिर्फ करेक्टर बने थे, अब पिक्चर में सस्पेंस भी बनने शुरू हो जाएंगे। तो ध्यान से करना और कोशिश करना कि ऑफलाइन क्लास ही लेना, ऑनलाइन क्लास लेने की कोशिश मत करना, नहीं तो fall in the value of assets called depreciation, तुम्हारे माइंड का भी हो जाएगा डेप्रिसिएशन, और फिर टीचर तुम्हें नंबर देगी डेप्रिसिएशन वाले ही, राइट। फिर मुझे मत बोलना। और अब के बाद जो बच्चा ऑनलाइन अगर आया है, जो ऑनलाइन के लिए एलिजिबल नहीं है, जैसे दित्या है ये तो द्वारका से है, तो उसकी उस दिन एब्सेंट लग जाएगी। मेरे हिसाब से वो बच्चा एब्सेंट ही माना जाएगा, प्रेजेंट नहीं माना जाएगा अगर वो ऑनलाइन क्लास लेता है तो। किसी मैं बीमार हूँ तब भी एब्सेंट लगेगी, मैं कहीं घूमने जा रहा हूँ तब भी एब्सेंट लगेगी, मेरे लिए वो एब्सेंट ही माना जाएगा, प्रेजेंट नहीं माना जाएगा अगर वो ऑनलाइन क्लास लेता है। तो कल को उसने मुझे बोला कि सर ये वाला चैप्टर करा दो, और मैंने वो डेट लिखनी कि मैंने ये बैंक रिकंसिलेशन कब कराया था, अगर वो उस दिन ऑनलाइन मोड में आया तो मेरे लिए मैं उसको चैप्टर कराऊंगा ही नहीं, कहूँगा जब तू प्रेजेंट ही नहीं था मैं क्या करूँ, राइट। तो चलिए अब हम नया चैप्टर शुरू करते हैं, that is called the Bank Reconciliation Statement। सबसे पहले बैंक रिकंसिलेशन में सबसे पहले वर्ड समझते हैं रिकंसिलेशन। सबसे पहले वर्ड समझते हैं रिकंसिलेशन, कि रिकंसिलेशन का मतलब क्या होता है। दित्या बेटा आवाज क्लियर आ रही है ना मेरी?
Yes sir. Are
हाँ, रिकंसिलेशन का मतलब क्या होता है एक चीज बताओ, हम जो भी बात करते हैं अकाउंट्स में बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं कि नहीं करते? और बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं तो हमने अभी रिसेंटली सब्सिडरी बुक में सबसे पहली किताब कौन सी बनाई थी? कैश बुक बनाई थी। सबसे पहले बुक सब्सिडरी बुक्स में हमने बनाई थी कैश बुक। कैश बुक में हमने सबसे पहले बनाई सिंपल कैश बुक।
फिर उसके बाद बनाई डबल कॉलम कैश बुक, जिसमें हमने कैश और बैंक दोनों को ध्यान रखा। राइट ईशान? तो ये बताओ एंजल, जब हमने कैश बुक बनाई और कैश बुक में कैश और बैंक दोनों के कॉलम हमने मेंटेन किए, तो बैंक कॉलम क्या बताता है कि बिजनेस का बैंक में कितना पैसा जमा है, बैंक का कितना पैसा जमा है। वो कौन सा कॉलम बताता है? कैश बुक का bank column. Ditya, is it clear बेटा?
Yes.
Cash can not be negative, cash negative नहीं हो सकता, पर बैंक बैलेंस आपका नेगेटिव भी हो सकता है। इसका मतलब बैंक बैलेंस अगर पॉजिटिव है तो प्लस बैलेंस है, और अगर नेगेटिव है तो वो ओवरड्राफ्ट है। बैंक बैलेंस अगर पॉजिटिव है तो आपका एसेट है, और एसेट के बैलेंस क्या होते हैं? डेबिट होते हैं। और अगर बैंक बैलेंस आपका आपकी किताबों में ओवरड्राफ्ट है तो आपका नेगेटिव बैलेंस है, इसका मतलब क्रेडिट बैलेंस है as per cash book. Is it clear Ditya, मेरी बात समझ में आ गई?
यस.
जब हम बिजनेस का, अब मैं आपको थोड़ा सा आगे प्रोसीजर बता रहा हूं। जब हम बैंक अकाउंट बना लिया हमने अपने यहां पर, और जब हम बिजनेस का बैंक अकाउंट ओपन करते हैं बैंक में जाके, इवन अभी तक आपने जो बैंक अकाउंट ओपन किए वो आपने आप, आपके सेविंग अकाउंट ओपन हुए थे बैंक में, तो आपको बैंक के साथ लेन देन चल रहा है कि नहीं चल रहा? तो बैंक आपको रिकॉर्ड में रखने के लिए एक स्टेटमेंट इशू करता है, that is called bank statement, या आपको देता है एक किताब जिसे बोलते हैं पासबुक, जिसे बोलते हैं पासबुक। ये पासबुक कुछ इस तरह की होती है बेटा, ये पासबुक कुछ आईसीआईसीआई बैंक की पासबुक है, ये कुछ इस तरह की होती है। अगर मैं बैंक में पैसे जमा कराता हूं तो बैंक मुझे बताता है कि जी इतने पैसे आपके हमारे पास जमा है। ये जो कैश बुक बनाता है बिजनेस, ये अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बनाता है, और ये जो पासबुक बनाता है बैंक, ये अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बनाता है, क्योंकि ये कौन इशू करता है? बैंक। ये बिजनेस इशू, ये बैंक इशू करता है। अगर मैं कहता हूं कि मैंने एक लाख रुपए बैंक में जमा कराए, तो बैंक क्या बोलेगा? मैंने बोला अगर मैंने एक लाख रुपए जमा कराए तो मैं सिंपल लेमन में ये बोलूंगा कि मैंने बैंक से एक लाख रुपया लेना है, यस और नो। बैंक क्या बोलेगा? मैंने Satish Accounts Classes को एक लाख रुपया देना है, यस और नो। दित्या यस और नो।
यस.
अब मैं आपको दिखाऊंगा, देखिए, तो इसका मतलब अगर बैंक ने पैसा देना है तो वो उसकी लायबिलिटी हो गई, लायबिलिटी हो गई, और लायबिलिटी के बैलेंस क्या होते हैं? क्रेडिट बैलेंस होते हैं। तो देखो ये एक पासबुक है, तो देखिए इसके अंदर अगर आपको नजर आ रहा है, दित्या नजर आ रहा है, ये बैलेंस कितना क्रेडिट दिखा रहा है, नहीं दिखा रहा? दिख रहा है ये
Yes, sir.
कितना दिखा रहा है? Eighty nine thousand थोड़ा सा और आगे करूं?
सर पूरा क्लियर नहीं दिख रहा।
अच्छा थोड़ा और पीछे करूं?
सर नंबर्स नहीं दिख रहे, वैसे ही दिख रहा वो वाला।
अच्छा क्रेडिट तो दिख रहा है ना?
यस।
मैं क्रेडिट पे ऊपर निशान भी लगा देता हूं एक बार।
मुझे नहीं दिख रहा।
ये देखो, ये बैंक की पासबुक है। अब इसके ऊपर देखो एक बैलेंस क्रेडिट दिखा रहा है, 89,000 के करीब है दित्या।
सर अब नहीं दिख।
चलो एनीवे, आप ये देखो ऑन ऑफलाइन वालों, ये क्रेडिट बैलेंस दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा? क्रेडिट लिख रहा है ये, मैं दिखा रहा है मैं कुड़ी की फोटो दिखा रहा हूँ वहां। इसका मतलब ये है कि मेरे बैंक में 89,000 रुपीस जमा है, वो मैंने बैंक से लेने हैं और बैंक ने ये पासबुक इशू करी जो ये बताएगा कि मैंने 89,000 रुपीस देने हैं। तो as per business point of view that is debit balance, और as per bank point of view that is credit balance, as per banking point of view. Ditya, is it clear?
Yes.
मेरी बात समझ में आ रही है? अगर मैं कहता हूं कि एंजल मेरी बहन है तो एंजल क्या कहेगी? आप मेरे भाई हो, यही कहेगी ना। दोनों की स्टेटमेंट अलग अलग है कि नहीं है? पर रिश्ता एक ही है, भाई बहन का सगा रिश्ता है ये। ऐसे ये रिश्ते बैंक के साथ हमारे चल रहे हैं, तो हमारे दोनों के ये बैलेंसेस मैच होने चाहिए। यानी कि अगर बिजनेस ये कहता है कि मेरे 1 लाख रुपए बैंक में जमा है, तो बैंक भी कहेगा हाँ जी आपके 1 लाख रुपए जमा है। इन लेमैन अगर मैं ये कहता हूं कि मैंने बैंक से 1 लाख रुपया लेना है, तो बैंक बोलेगा मैंने आपको 1 लाख रुपया देना है। दोनों एग्री हो गए, तू मेरा भाई मैं तेरा भाई, दोनों भाई भाई, तो एग्री हो गए, कोई झगड़ा पगड़ा नहीं है हमारा। अब कई सिचुएशन ऐसी आएगी कि आपके इन दोनों बैलेंसेस में डिफरेंस आ जाएगा, मैच नहीं करेंगे ये मैच, तो क्या होगा? झगड़ा होगा कि नहीं होगा? झगड़ा होगा। अगर पापा ने भैया को तो दिला दिया आई फोर्टीन जब वो इलेवेंथ में था, और आज मैं इलेवेंथ में आ गई हूं तो मुझे मिल रहा है सैमसंग का टूटा फूटा फोन, तो बताओ घर में कलेश होगा कि नहीं होगा? कि भैया भैया को ज़्यादा, आप बेटे को ज़्यादा प्यार करते हो, क्योंकि हम तो पराई हैं, हम तो कहीं और चली जाएंगी, हम पे पैसा क्यों इन्वेस्ट करोगे? फिर इमोशनल अत्याचार होंगे।
फिर इमोशनल अत्याचार से एक बीच की नेगोशिएशन होगी कि चल आई फोर्टीन मत ले, आई थर्टीन ले ले, कहीं जाके हमारा नेगोशिएशन हो जाएगा। तो हमारी एक नेगोशिएशन जाके रिकंसिलेशन हुई कि नहीं हुई, रजामंदी हुई कि नहीं हुई? राइट दित्या, समझ आ रहा है बेटा?
Yes sir.
अब हमारा बैंक बैलेंस हमारे हिसाब से, यानी कि हमारे हिसाब से क्या बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं क्या बना रहा हूं, कैश बुक का बैंक कॉलम, और बैंक क्या बना रहा है, पासबुक, जो उसे स्टेटमेंट कहते हैं। दोनों में मिलान होना चाहिए, दोनों के बैलेंस सेम होने चाहिए, दोनों के बैलेंस सेम होने चाहिए। अगर आपको दोनों के बैलेंस अगर सेम नहीं है, मैच नहीं कर रहे, तो आपको बैलेंस के अंदर डिफरेंस नजर आएगा। उस डिफरेंस के, ये जो डिफरेंस आ रहा है वो क्यों आ रहा है, इसके पीछे क्या रीजंस हैं, इसके पीछे क्या रीजंस हैं, उस रीजंस की स्टेटमेंट को बनाना, that is called Bank Reconciliation Statement, that is called Bank Reconciliation Statement. अगर हमारी कैश बुक और पासबुक दोनों मैच करती है, then no need for reconciliation. अब सबसे पहली बात, बैंक रिकंसिलिएशन बनाता कौन है? बिजनेस बनाता है या बैंक बनाता है? बेटा पैसा किसका है? बिजनेस का। अबे बैंक का पैसा थोड़ी ना, तूने तो उसे उधार दे रखा है। तो भाई पैसा मेरा, अगर मेरे कुछ बैलेंस में डिफरेंस आएगा तो भैया दर्द तो मुझे ही होगा ना, पैसा मेरा है। तो बैंक रिकंसिलिएशन कौन बनाएगा? बिजनेस बनाएगा। बैंक रिकंसिलिएशन कौन बनाएगा? बिजनेस बनाएगा, ऑन ए पर्टिकुलर डेट पे, एक पर्टिकुलर डेट पे बनाएगा, चाहे वो end of account, end of every month हो या एंड ऑफ अकाउंटिंग पीरियड हो। आपको जो नॉर्मल सवाल आएगा वो at the end of the accounting period आएगा, यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च या थर्टी फर्स्ट दिसंबर या ज्यादा से ज्यादा होगा या एंड ऑफ एवरी मंथ आएगा। मेरी बात समझ में आ रही है बसला? हाँ जी, आपको पीछे आर्यन गर्ग, शौकीन सर। तो सबसे पहली बात, BRS Bank Reconciliation made by business, not made by bank. मेरी बात समझ में आ गई? पहला पॉइंट तो ये हो गया कि नहीं हो गया? इस पे वन मार्कर का सवाल आता है, कौन बनाता है बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट? बिजनेस बनाता है, ऑन ए पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर डेट पे बनाता है। क्या बनाता है? स्टेटमेंट बनाता है। It's not a ledger, it's a statement. तो इसमें ना तो कोई डेबिट होगा ना ही कुछ क्रेडिट होगा। Ditya, is it clear?
Yes sir.
कोई डाउट? एक पर्टिकुलर डेट पे बनेगी आपकी बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। अब ये ये कॉपी कर लिया आपने। अब आ जाओ जो मैंने आपके साथ डिस्कस करा। बिजनेस क्या मेंटेन करता है और बैंक क्या मेंटेन करता है। पैसे का हिसाब किताब देखना है कि नहीं देखना? तो बिजनेस क्या मेंटेन करता है? कैश बुक। और बैंक क्या मेंटेन करता है? पासबुक, या बोले तो बैंक स्टेटमेंट। समझ में आ गई? कोई डाउट? बहुत आराम आराम से कर रहा हूं, दिखते हैं कोई दिक्कत बेटा यहां तक?
No sir.
अब अगर इनका बैलेंस ये कहता है कि जी मेरे एक लाख रुपए जमा है, तो बैंक एक लाख रुपए जमा है तो ये क्या बोलेगा, मेरे को एक लाख रुपए बैंक से लेने हैं, तो ये डेबिट बैलेंस बोलेगा। कैश बुक का डेबिट बैलेंस आएगा, टू बैलेंस बीडी आता है कि नहीं आता? और बैंक क्या बोलेगा बताओ? ये भी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ये भी बात समझ आ गई कि नहीं आ गई? तनिष आहूजा, कोई दिक्कत यहां तक? अगर ये स्टेटमेंट आए, वो कहता है मैंने एक लाख रुपया लेना है और पासबुक कहती है मैंने एक लाख रुपया, then no need for reconciliation, तब रिकंसिलेशन की जरूरत नहीं है। बट अगर इन दोनों के बैलेंसेस में डिफरेंस आ जाए तो डिफरेंस क्यों आ रहे हैं? अब मान लीजिए जैसे कि आपके दोस्तों में आपकी कोई लड़ाई हो जाती है, राइट? फिर कोई ना कोई बीच में बिचौलिया बनता है, पैचअप कराता है, पैचअप कराता है कि भैया चलो इनका दोस्ती दोबारा से किया जाए, बहुत अच्छे दोस्त हैं, बिछड़ने नहीं चाहिए। तो बैठ के एक मीटिंग होती है जिसमें एक थर्ड पर्सन बैठता है। तो वो थर्ड पर्सन को क्या कहा जाता है कि तुम्हारा झगड़ा किस बात का था? वो कहता है ऐसा है, इसने मुझे पिलपिला आलू कहा, राइट? उसने कहा, उसने मुझे ककड़ी कहा क्योंकि वो पतला था, तो इस बात पे झगड़ा हो गया, सिर फट गए, राइट? क्योंकि आज की डेट में पेशेंस तो किसी में नहीं है। तो ये झगड़े को सुलझाया गया, कहा कि भैया एक कागज पे लिखो कि मैं अब इसे पिलपिला आलू नहीं कहूँगा और ये मुझे ककड़ी नहीं कहेगा, दोनों एक दूसरे के ऊपर साइन कर देंगे। तो झगड़ा खत्म हो गया कि नहीं हो गया? उन दोनों का पैचअप में पैचअप हो गया, तो एक रिकंसिलेशन हो गई कि उन दोनों का पैचअप हो गया कि भाई हमारा झगड़ा हुआ था इस इस कारण से हुआ था, और उसे हमने एक स्टेटमेंट में लिख लिया कि आगे से इन बातों के ऊपर झगड़ा नहीं करेंगे। जैसे कि पति पत्नी के बीच में क्या झगड़ा होता है, जैसे पत्नी जब आती है घर में बहू बन के, तो वो जो ससुर सास होती है उसे मम्मी नहीं बोलती, मम्मी जी, पापा जी। और अपने घर में जब जाती है तो मम्मी आज ले आई जरा थोड़ा जा सामान ले आई, होता है कि नहीं होता? और जब जवाई जाता है वहां पे अपनी मम्मी को तो मम्मी बोलता है, पर वहां जाके क्या बोलता है? पापा जी, मम्मी जी बोलता है कि नहीं बोलता? है कि नहीं है? क्योंकि अगर मेरी वाइफ ने मम्मी को मम्मी जी बोला, मेरी मम्मी को, अगर मैंने उसकी मम्मी को मम्मी जी नहीं बोला तो झगड़ा हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? तो ये पहले ही डिसाइड हो जाता है कि भैया मैं आपकी मम्मी को भी मम्मी जी बोलूंगी और आप भी मेरी मम्मी को और मम्मी पापा को पूरी इज्जत दोगे। देनी पड़ेगी, सीख लो यहाँ पर, बहुत कुछ सिखा के भेजूंगा यहाँ। तो री तो हमारी झगड़ा कोई नहीं होगा, रिकंसिलेशन हो गई कि नहीं हो गई? पहले से डिसाइड हो गया तो हमें रिकंसिलेशन करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। जैसे आज की बात बताऊं, आज मेरी पहली बार क्लास दस मिनट लेट हो गई तनिष, पूछ क्यों? सवेरे मेरी इतनी पिटाई हुई कि मुझे म, म, मसाज पार्लर पे फिजियोथेरेपी के बाद जाना पड़ा, कमर में इतने कपड़े धोने के बाद। आ जा भाई, गॉड ब्लेस you, आ जा। समझ में आ रही है? तो आज मेरी पहली बार क्लास लेट हुई ट्वेल्थ की दस मिनट, क्योंकि सवेरे इतने कपड़े धुलवा लिए, नवरात्रे खत्म हो गए, कपड़े धुलने थे नौ दिन के, क्योंकि नवरात्रों में कपड़े धुलते नहीं, पूरी कमर का बैंड बजा दिया उन्होंने मेरे। ला भाई मुझे भी खिला। आ जाओ। बिजनेस क्या मेंटेन करता है? कैश बुक मेंटेन करता है, और बैंक क्या मेंटेन करता है? पासबुक मेंटेन करता है। इन दोनों के बैलेंस आपके सेम सेम होने चाहिए, मैच होने चाहिए। अगर ये मैच नहीं हुए तो आपको मैच कराने नहीं है, मैचिंग कराना नहीं है आपको, आपको यह बताना है कि सर इनमें जो डिफरेंस आया वो किस किस कारण से आया। That statement is called bank reconciliation statement. Ditya clear है?
Yes sir.
अब इनमें डिफरेंस आता क्यों है? इनमें डिफरेंस आता क्यों है? अभी मैंने दो मिनट पहले स्टेटमेंट दी कि मेरी पत्नी ने कहा मैं आपकी मम्मी को मम्मी जी बोलूंगा, है, और उसने भी मेरी मम्मी को मम्मी जी बोला, तो नो डिफरेंस। अगर मैंने बोला अपनी सासू माँ को मम्मी और मेरी बीवी ने बोला मेरी मम्मी को मम्मी जी, तो डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? दोनों में झगड़ा हो गया कि नहीं हो गया? तो फिर हमें बैठ के सॉर्ट आउट करना पड़ेगा कि अगर तुम अपने माँ बाप को इज्जत नहीं, अगर तुमने मेरे माँ बाप को इज्जत नहीं दी तो मैं तुम्हारे माँ बाप को भी इज्जत नहीं दूंगी। अब यही बात यहां लागू हो रही है कि हमारे दोनों बैलेंस मैच करने चाहिए, हमारी दोनों स्टेटमेंट मैच करने चाहिए। जैसे कई बार झूठ बोला जाता है तो बोला जाता है ना भाई झूठ आज बोल दिया यही वर्ड रखियो। जैसे वो दृश्यम फिल्म देखी थी तुमने, देखी थी ना, पंजी गए थे, हाँ, तो पाव भाजी खाई थी, पिक्चर देखी थी, दो अक्टूबर को आ गई ना। तो बता, वहाँ रिकन, वहाँ पुलिस वाले को मौका ही नहीं मिला भाई। और जबकि वो एक फिफ्थ क्लास पास बच्चा बंदा जिसने आँखों में धूल झोंक दी, उसने कहीं रिकंसिलेशन होने ही नहीं दी पुलिस वालों की। आ रही है पता, तेईस नवंबर, तेईस फरवरी को आ रही है, देख लिया मैंने ट्रेलर उसका। <laughs> हाँ कन्फेस कर रहा है वो। आइए अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस आता ही क्यों है? That is for reasons for difference. पहले तो ये तो समझें, रिकंसिलेशन तो बात की बात है, पहले ये तो समझें कि डिफरेंस आता क्यों है। Bank reconciliation statement, GST खत्म। इधर देखिए, ये देखिए, ये कैश बुक कौन, बिजनेस क्या मेंटेन करता है? कैश बुक मेंटेन करता है। आपको बैंक, आपके खाते हैं तो बैंक पासबुक मेंटेन करता है, दोनों के बैलेंस अगर आप कहते हो एक लाख जमा है तो कहेगा हाँ जी एक लाख रुपए जमा है, then no need for reconciliation, कोई झगड़ा नहीं है। पर अगर इन दोनों के बीच में वोरा साहब डिफरेंस आ गया और इस डिफरेंस को स्टेटमेंट के रूप में लिखना, that is called bank reconciliation statement. और ये बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट कौन बनाता है बेटा? ये बनाता है BRS made by business, not made by bank. और किस दिन? On a particular date. Time पे आया करो आगे से। आइए जाम, आइए अब यहां से लिखना शुरू करते हैं। Reasons for difference between cash book and passbook. दोनों में डिफरेंस आता है तो क्यों आता है? Reason for difference between cash book and passbook, right. चलें आगे। अब मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं कैश बुक, पासबुक में लिख रहा हूं पीबी। शॉर्ट फॉर्म में कैश बुक को सीबी एंड शॉर्ट फॉर्म में पासबुक को पीबी। मैं कहता हूं मेरे एक लाख रुपए जमा थे, पासबुक भी कह रही है एक लाख रुपए जमा थे, राइट, यही था। अब हमने कैश बुक बना ली, हमने कैश बुक बनानी सीखी है कि नहीं सीखी दित्या? यस और नो?
Yes sir.
अब राम मोबाइल स्टोर ने, अब राम मोबाइल स्टोर ने एप्पल कंपनी से उधार माल खरीदा था, नहीं खरीदा था? उधार माल खरीदा था, नहीं खरीदा था? हमारे केस स्टडी में यस और नो? उधार माल खरीदा था, नहीं खरीदा था? इधर आ जा बेटा। हमने उधार माल खरीदा था, नहीं खरीदा था एप्पल कंपनी से? अब राम मोबाइल स्टोर ने एप्पल मोबाइल स्टोर को बीस हजार रुपए की पेमेंट कर दी, बीस हजार रुपए का चेक इशू कर दिया। ईशान, क्या कर दिया? बीस हजार का। अब ये बता इसकी एंट्री कहां होगी? जब आप कैश बुक बनाएंगे तो कैश बुक का और बाई चेक पेमेंट करी तो कैश बुक का बैंक कॉलम क्रेडिट साइड में लिखोगे बाय एप्पल कंपनी, यस और नो आदित्य?
Yes sir.
मतलब कहने का मतलब यह है कि आपको जो भी मैं ट्रांजैक्शन बता रहा हूं उसका जीपीआरएस पता होना चाहिए। अगर उसका जीपीआरएस नहीं पता होगा तो आप बैंक रिकंसिलेशन नहीं कर सकते। आपको यही नहीं पता, आपका दोस्त खड़ा है तिलक नगर, आप कहोगे आना जनकपुरी, वो कह रहा मैं तिलक नगर खड़ा हूं, भाई ये कहाँ है? तो तुम कैसे उसको जनकपुरी तक पहुंचाओगे? बताओ, मेरे पॉइंट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो आपको नॉलेज होनी चाहिए जो ट्रांजैक्शन हुई है उसका जीपीआरएस लोकेशन कहां है। तो मैंने चेक इशू किया, तो जब चेक इशू किया सुखबीर बीस हजार रुपए का एप्पल कंपनी को, तो इसकी एंट्री कहां पर हुई होगी? जब मैंने पेमेंट करा, चेक इशू कर दिया, तो जब चेक इशू किया, मैंने बीस हजार का चेक इशू किया, तो मेरे बीस हजार रुपए कैश बुक के बैंक कॉलम के क्रेडिट साइड में आए होंगे नहीं आए होंगे? फसला आए होंगे नहीं? उससे मेरा बैंक बैलेंस कम हो गया होगा कि नहीं हो गया होगा? कम हो गया होगा कि नहीं हो गया होगा? हो गया होगा। ये मैंने चेक इशू कर दिया, यहां मेरा बैलेंस कितना हो गया बेटा अब? एटी थाउजेंड। और एप्पल कंपनी को चेक जिस पर्सन को दिया, जिस एग्जीक्यूटिव को दिया, वो चेक लेके सीधा हरिद्वार चला गया, छुट्टी मार ली उसने, गंगा नहाने चला गया। अब ये बता, मेरे बिजनेस के बैंक, मेरे बैंक बिजनेस जहां पे मेरा बैंक अकाउंट खुला हुआ है एंजल, क्या उन्हें सपना आ रहा है कि मैंने बीस हजार का चेक इशू किया है? नहीं ना। तो वहां बैलेंस कितना दिख रहा होगा? एक लाख दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा? दित्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
अब इन दोनों के बैलेंस में डिफरेंस हो गया कि नहीं हो गया? हो गया, यस और नो? इस फसाद की जड़ क्या थी? ये बीस हजार था कि नहीं था? इसकी वजह से ये कमीना ना जाता हरिद्वार तो ना हमें रिकंसिलेशन बनानी पड़ती और ना ही हमारा चैप्टर बनता। समझ में आ रही है बात? तो ये बीस हजार की वजह से डिफरेंस आया कि नहीं आया? इस बीस हजार की वजह से डिफरेंस आया कि नहीं आया गर्ग साहब? अब ये हो गई हमारी बीमारी कि इस बीमारी की वजह से हमारे बैलेंसेस में डिफरेंस आ गया। अब इसे बीमारी बोलूं इलाज हो जाएगा, पहले बीमारी समझ आनी चाहिए। तो इस बीमारी को हम क्या बोलेंगे ना? अबे यार वो तो स्टेटमेंट बनेगी, वो तो इलाज है, वो तो बैंक रिकंसिलेशन, तो यहां तो बीमारी तो समझ ले पहले। अगर तुझे बुखार है और तुझे मैं पेट दर्द की गोली दे दूं तो क्या होगा तेरा? कुछ भी नहीं होगा। जबकि पेट दर्द नहीं भी हो रहा होगा तब भी होने लग जाएगा। एनीवे, ये डिफरेंस बीस हजार का आ गया कि नहीं आ गया? अब इसे अकाउंटिंग लैंग्वेज में कैसे लिखा जाएगा? इसे अकाउंटिंग लैंग्वेज में लिखा जाएगा, the first reason is Cheque issued but not yet presented for payment. Note करो इसे, ये पहली बीमारी का नाम हो गया चेक इशूड। चेक हमने इशू कर दिया वसला, पर ये प्रेजेंट पेमेंट के लिए प्रेजेंट नहीं हुआ। हाँ बैठो सर, अंदर घुस जाओ सर, आप घुस सकते हो तो। मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? इस बीमारी का नाम क्या है? Cheque issued but not yet presented for payment. ये बीमारी है अभी, अभी इलाज पहले बीमारी समझेंगे हम। ये रीजन क्या बोल रहा हूं मैं, reason for difference between cash book and दोनों में डिफरेंस क्या, ये रीजन की वजह से डिफरेंस आया कि नहीं आया? बताइए सिंगला साहब, ये बात समझ में आ गई? दित्या मेरी बात समझ में आ गई?
Yes sir.
Sukhbir मेरी बात समझ में आ गई? कोई डाउट यहां तक? शौकीन, एक बार बीमारी समझ आ गई, इलाज तो मिनटों में है। आइए दूसरी देखते हैं। आइए, मेरे केस स्टडी में मैंने गोपाल मोबाइल स्टोर को माल बेचा था उधार में, उसने मुझे इकतीस हजार रुपए का चेक दिया, उसने मुझे इकतीस हजार रुपए का थर्टी वन थाउजेंड का चेक दे दिया। टाइम देख रहा, साढ़े छह की क्लास थी यार, मैसेज लिखा हुआ है ग्रुप पे, बेटा बीआरएस कर रहे हैं अब, आधे घंटे की वीडियो निकल चुकी है अब तेरी। बैंक रिकन्सिलिएशन कर रहे हैं, कैश बुक और पासबुक में डिफरेंस क्यों आता है। अब आपको कैश बुक आनी चाहिए। इधर देखो अब ध्यान से, देख मिल रहा है कि नहीं मिल रहा मैसेज तेरे को? मैसेज देखा ही नहीं भाई। टीचर का मैसेज कौन देखता है? हैं सर, टीचर का मैसेज कोई थोड़ा ना देखता है। केशव पता नहीं सर मुझे भी ये बैठा तो हुआ है, पता नहीं मुझे, पता नहीं, मैंने पूछा नहीं, मैं तो अभी कोचर साहब को कोस रहा हूं। अगर मैं एक पटाखा सी मैडम होती ना तो इनके फादर के और मम्मी के मैसेज आते, सर क्लास कितने बजे है? <laughs> इधर आओ, कैश बुक और पासबुक का बैलेंस एक लाख रुपए है। हमारे केस स्टडी में गोपाल मोबाइल स्टोर था कि नहीं था? गोपाल मोबाइल स्टोर ने हमें चेक दे दिया, राइट, हमें चेक दे दिया। तो क्या हरिद्वार जाने का अधिकार सिर्फ एप्पल कंपनी को ही था? हमें भी तो अधिकार है, है कि नहीं है?
हमने क्या करा, नहीं एनीवे अभी यहाँ नहीं समझा रहा मैं, चेक मिल गया गोपाल कंपनी से हमें और हमने सेम डे में इसे जमा भी करा दिया, राइट दित्या? मैंने जब सेम डे में जमा कराया चेक, तो बताओ कैश बुक के डेबिट साइड में मैं टू गोपाल के नाम से इकतीस हजार रुपये लिखूंगा नहीं लिखूंगा? याद आ रहा है कि नहीं आ रहा कि जब हमारे को चेक सेम डे डिपॉजिट होता है तो कैश बुक का बैंक कॉलम में थर्टी वन थाउजेंड की एंट्री आती है कि नहीं आती दित्या?
Yes sir.
मैंने क्या बोला, आपको जीपीआरएस लोकेशन पता होनी चाहिए। अगर जीपीआरएस लोकेशन नहीं पता होगी तो आप आंसर नहीं निकाल सकते। मुझे गोपाल मोबाइल स्टोर ने थर्टी वन का चेक दिया थाउजेंड का, और मैंने सेम डे में बैंक में जमा करा दिया। ये लीजिए, मैंने बैंक में जमा करा दिया तो मेरा बैलेंस कितना हो गया? One lakh thirty one thousand हो गया बेटा, ये एंजल हो गया। अब वन थर्टी वन का ये चेक जमा हो गया। अब ये तो नहीं है कि मैंने चेक जमा कराया बैंक में फटाफट उसी दिन ही आ गया पैसा, मेरे बैंक में उस दिन नहीं आता, इसमें कुछ वक्त लगता है, चौबीस से अड़तालीस घंटे। ये मैं उन दिनों की बात कर रहा हूं जिन दिनों में क्लियरिंग चार चार दिन तक नहीं होती थी। इन दिनों में, उन दिनों की बात कर रहा हूं, ये चेक उन दिनों की बैंक रिकन्सिलिएशन की बात कर रहा हूं कि ये चेक मैंने बैंक में जमा कराया तो जो चेक की फिजिकल कॉपी होती थी वो दूसरे बैंक में, जिसने मुझे गोपाल मोबाइल स्टोर के बैंक में प्रेजेंट होती थी, वहां से पैसा लेके मेरे बैंक में आता था, फिर मेरे अकाउंट में वो जमा होता था। इन बिटवीन अकाउंटिंग पीरियड खत्म हो गया, in between accounting period end हो गया, खत्म नहीं हो गया, इन बिटवीन अकाउंटिंग पीरियड। अरे एक बात बताओ, मैं ये कहता हूं मैंने ये इकतीस तीन बाईस को ही चेक जमा कराया, हो सकता नहीं हो सकता, पॉसिबल है कि नहीं है? या मैंने तीस तारीख को जमा कराया या इकतीस तारीख को जमा कराया, तो इकतीस तारीख को मेरे बैंक में पैसे थोड़ी ना आ जाएंगे। अभी मैंने बैंक में जमा करा दिया, बैंक वाला उसके बैंक में भेजेगा, उसके बैंक से पैसा आके फिर मेरे बैंक में आएगा, तो इसमें समय वक्त लगेगा ही नहीं लगेगा। और जब तक मेरे बैंक में पैसा नहीं आएगा मेरा बैंक बैलेंस नहीं बढ़ेगा। तो ये बताइए मेरा बैलेंस कितना दिखा रहा है, बैंक बैलेंस कितना दिखा रहा है? एक लाख, जबकि मेरे हिसाब से बैंक बैलेंस कितना हो चुका है? एक लाख इकतीस हजार। इस निखद, इस निखद इकतीस हजार की वजह से ये डिफरेंस आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो रीजन डिफरेंस समझ में आ गया, पहला डिफरेंस दूसरा डिफरेंस समझ में आ गया। अब इसे अकाउंटिंग भाषा में, अकाउंटिंग लैंग्वेज में क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे the reason number two, cheque deposited या paid into bank but not yet cleared या क्रेडिटेड इन बैंक अकाउंट। बताइए आदित्य, ये भी रीजन समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
हम बीमारी बाद में पढ़ी है, पहले मैंने आपको इसका प्रैक्टिकल बता दिया आपको। कोई डाउट यहां तक? यहां तक कोई डाउट? यहां तक कोई डाउट? ले लो, पानी तो है यार। ये बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? कोई डाउट ईशान, एंजल, कोई डाउट? ये बीमारी समझ आ गई? चेक डिपॉजिटेड या पेड इनटू बैंक लिखा होगा बट not yet cleared या क्रेडिटेड इन बैंक अकाउंट। देखो बैंक में तो नहीं आया ना पैसा, तो ये बीमार इसके वजह से डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? That is the second difference. Ditya, is it clear?
Yes sir.
चलिए फिर मैं बोलता हूं, हाँ हाँ रिसीव हुआ तो, तो जमा नहीं कराऊंगा बेटा, जब रिसीव कराऊंगा तो कैश बुक के डेबिट साइड में लिखूंगा नहीं टू गोपाल और सेम डे में चेक जमा करा दिया, तो कैश बुक का जो बैंक कॉलम है वो बढ़ेगा नहीं क्या? रिसीट साइड में आया कि नहीं आया? तो बैंक बैलेंस बढ़ा दिया नहीं बढ़ा दिया मैंने? इस केस में क्या किया था, चेक इशू किया था तो बैंक बैलेंस कम हो जाएगा मेरा, यहाँ पे कैश बुक कम हो जाएगी नहीं हो जाएगी? क्योंकि ये कैश बुक के बैंक कॉलम की पेमेंट साइड में जाएगा कि नहीं जाएगा? क्या कर रहा हूं, अगर जीपीआरएस गलत कर दिया तो बेटा फिर तो आंसर हो जाएगा गलत। आपको जीपीआरएस की लोकेशन, उस एंट्री की लोकेशन पता होनी चाहिए, तभी आप राइट जगह पहुंच पाएंगे, नहीं तो ऊट पटांग हरकतें करके सवाल गलत कर लोगे। इसलिए बोला था ना कि जब तक कैश बुक स्ट्रांग नहीं होगी तब तक आप बैंक रिकंसिलेशन नहीं बना सकते, कोई ना कोई रट्टाफिकेशन कर लोगे, प्रॉपर नहीं बना पाओगे। मेरी बात समझ में आ गई बेटा ये दित्या? ईशान दोबारा समझाऊं इसे? अब ये समझ आ गई एंट्री, आ जाओ। अब फिर मेरे कैश बुक में कितने रुपए थे बेटा? एक लाख रुपए। पासबुक में थे एक लाख रुपए, राइट। अब मैं शौकीन सर को कह रहा हूं, सर मेरी फीस जमा करा दो। सर ने बोला ठीक है जी, बैंक अकाउंट भेज दो, मैं वहां कैश जमा करा दूंगा। ये तो आज की बात है, पहले तो ऐसा, इसने कहा आपके बैंक में मैं सीधे जमा करा दूंगा। इसने जाके वहां मेरे बैंक में आईसीआईसीआई बैंक के अंदर पंद्रह हजार रुपये जमा करा दिए। तो बता यहां पर पंद्रह हजार रुपये जमा हो गए कि नहीं हो गए? और इस बाबू जी ने मुझे इन्फॉर्म नहीं करा। अब ये मत कहना सर आजकल तो मोबाइल बैंकिंग है, एसएमएस आ जाता है, नेट बैंकिंग है, आप खुद देख सकते हो। पचास सवाल तुम्हारे दिमाग में उछल रहे होंगे क्लास को डिस्टर्ब करने के लिए, इससे पहले कि तुम डिस्टर्ब करो मैं तुम्हें डिस्टर्ब कर दूंगा।
तो ये जो पंद्रह हज़ार आपने डाले और शौकीन साहब ने नहीं बताया, ये बीआरएस हम किस टाइम की बातें बता रहे हैं, जिस टाइम पर ये सुविधाएँ उपलब्ध नहीं थी। शौकीन साहब ने सीधा मेरे बैंक अकाउंट में जमा करा दिए, उस टाइम ना तो कोई मोबाइल था, ना ही कोई फ़ोन था। अब बैंक से तो ये फ़ोन मुझे करेगा नहीं कि सर हमने पंद्रह हज़ार रुपये जमा करा दिए ना ही कोई मेरे पास एसएमएस फैसिलिटी थी, ना ही मेरे पास कोई इंटरनेट था। तो बताइए यहाँ पर कितने पैसे हो गए बैंक में? एक पंद्रह, पर मुझे तो नॉलेज ही नहीं है, इसने मुझे बताया ही नहीं है। तो ये डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? इस डिफरेंस की वजह क्या थी? ये पंद्रह हज़ार थी कि नहीं थी? तो इसे क्या बोला जाएगा? Directly deposit amount in bank account by the customer. Directly deposit करा दिया amount in the bank, in the bank account by the customer. Customer ने सीधा बैंक में पैसे जमा करा दिए, तो ये डिफरेंस आ गया कि नहीं आया? ये भी रीजन आ गया कि नहीं आ गया? मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? दित्या, is it clear बेटा?
यस
अभी तक हमने तीन रीजन करे। बैठो, अब पता क्या करूँगा, बैठ बैठ बैठ, इधर बैठ जा, इधर जा, मैं कुर्सी लेके आ रहा हूँ, चेयर लेके आ रहा हूँ तेरे लिए। तू एक काम कर, जब मैं इधर देता हूँ तेरे को कुर्सी। बेटा हम बैंक Reconciliation कर रहे हैं, तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम थी तो एक छोटा सा एस एम एस भेज सकते थे कि सर मेरी I have tuition six to seven. किसने? इसने? पर मैंने नहीं देखा। हाय राम, मैं भी तुम्हारी तरह गंदा हो गया हूँ। बैठ, मुझे चेक करने दे यार। यार कहाँ आया message? I have maths class tuition till seven. My mistake, my mistake. Anyway देख श्री, हम कर रहे हैं बैंक Reconciliation Statement. ध्यान से सुन, थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ। बैंक तल पानी पी ले पहले तू, इतने में तुम तीन ट्रांजेक्शन ये देखो। अबे अपने आप पानी पी लो, तुम्हारे नौकर नहीं लग रहे सारे। इधर देख, छोटी सी देर में मैं ब्रीफ कर रहा हूँ, मैं पाँच मिनट में ब्रीफ कर रहा हूँ, तू भी सुन ले अब कोचर साहब।
Bank Reconciliation Statement. तो पहले तो रिकंसिलेशन का मतलब समझते हैं। रिकंसिलेशन का मतलब होता है बेटा मिलान करना। रिकंसिलेशन का मतलब होता है मिलान करना। आप ये देखो, हम क्या बनाते हैं बेटा, बिजनेस क्या बनाता है पैसे के हिसाब रखने के लिए। बैंक में खाता खोल लिया, बैंक में अकाउंट ओपन करा, तो बिजनेस क्या बनाता है, टू को, एक तो होता है कैश बुक बनाता है, एक होता है सिंपल कैश बुक जिसमें ओनली कैश का आना और ओनली कैश का जाना होता है, और एक हम डबल कॉलम कैश बुक बनाते हैं जिसमें कैश और बैंक, जिसमें कॉन्ट्रा एंट्री आती है वो बनाते हैं। तो बैंक कैश बुक का बैंक कॉलम आपको क्या बताता है कि आपके बैंक में कितने पैसे जमा हैं, चाहे वो पॉजिटिव है चाहे वो नेगेटिव है, क्योंकि बैंक बैलेंस तो नेगेटिव हो सकता है जिसे हम ओवरड्राफ्ट बोलते हैं। तो बैंक क्या बना, बिजनेस क्या बनाता है, कैश बुक बनाता है। मैंने एक लाख रुपए जमा करे, मैंने बिजनेस से कुछ नहीं, चल अंदर। अच्छा एनीवे बहत्तर सत्तर, ध्यान से सुन, फटाफट सुन ले। उसके लिए भी तू दस मिनट पंद्रह मिनट लेट है, छः सात बजे की क्लास के लिए भी तो थोड़ी तबीयत खराब है, चल के आ रहा हूँ। अरे यार एनीवे जल्दी करा दे, सुन ले फटाफट सुन बेटा राघव। अब हम कर रहे हैं आज bank reconciliation statement. Bank reconciliation statement तो रिकनसाइल करना, रिकनसाइल मतलब करना मिलान करना। हमने कैश बुक सीखी, दो तरह की होती है, मतलब सही में दृश्यम करा दिया आज मेरा तुमने। कैश बुक, कैश बुक कौन, हम बिजनेस क्या बनाता है, सिंपल कैश बुक बनाता है, उसके बाद डबल कॉलम कैश बुक बनाता है जिसमें एक कैश का कॉलम होता है और एक बैंक का कॉलम होता है। कैश का आना, कैश का जाना, कैश कॉलम के कैश, कैश बुक के कैश कॉलम में होता है, और बैंक से कोई ट्रांजेक्शन होती है तो कैश बुक का बैंक कॉलम होता है, राइट। तो कैश बुक का बैंक कॉलम हमें क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, वो ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि बिजनेस का कितना पैसा बैंक में जमा है, राइट। अभी मैं ओवरड्राफ्ट की बात नहीं कर रहा भाई, इधर उधर मत देख, इधर देख। कैश बुक बनाई, मेरा एक लाख रुपए बैंक में जमा, ये कैश बुक का कौन सा कॉलम है, बैंक कॉलम है। मेरे एक लाख रुपए जमा है और बैंक हमें क्या मेंटेन करके देता है? पासबुक मेंटेन करके देता है, बैंक स्टेटमेंट देता है। तो वो भी कहता है एक लाख रुपए जमा है, तो कोई झगड़ा नहीं है हमारा। तूने कही मैंने मानी, नानक बोला दोनों ज्ञानी, राइट। अब इन दोनों के बैलेंसेस में कई बार डिफरेंस आ जाएगा। बैंक कुछ और बोलेगा और मेरा अकाउंटेंट कुछ और बोलेगा। तो ये जो और बोल रहा है तो डिफरेंस आ रहे कि नहीं आ रहे? ये डिफरेंस क्यों आए हैं, उसको ठीक नहीं करना। डिफरेंस क्यों आए हैं इसे एक स्टेटमेंट फॉर्म में लिखना, that is called Bank Reconciliation Statement. And Bank Reconciliation Statement is made by business, क्योंकि पैसा किसका है? बिजनेस का है। कौन मेंटेन करेगा? बिजनेस बनाएगा ये Bank Reconciliation, not made by bank. और कब बनाएगा? On a particular date, on a particular date. Is it clear? मेरी बात समझ में आ गई? आइए अब रीजंस क्यों हैं इसके डिफरेंस के रीजंस क्यों हैं, क्यों डिफरेंस आते हैं? हमारे कैश बुक में एक लाख रुपए जमा थे, पासबुक में सीबी मतलब कैश बुक, पीबी मतलब पासबुक। मेरे एक लाख रुपए जमा थे, यहां पर भी एक लाख रुपए जमा थे। हमारी केस स्टडी में हमने एप्पल कंपनी से माल खरीदा, एप्पल कंपनी का एग्जीक्यूटिव आया। अब एप्पल कंपनी खुद तो उठ के आएगी नहीं, एप्पल कंपनी का एग्जीक्यूटिव आया और मैंने बीस हजार का चेक दे दिया उसे। तो जब चेक दिया तो मैंने अपनी कैश बुक के बैंक कॉलम में बाय एप्पल कंपनी के नाम से बीस हजार रुपये लिख दिए। इसका मतलब मेरा जो बैंक का बैलेंस है वो रिड्यूस हो गया बाय ट्वेंटी थाउजेंड, क्योंकि मैंने ट्वेंटी थाउजेंड का चेक इशू कर दिया। कोचर साहब समझ आ रही है? Now after the issue of cheque my my bank balance is according to the business की सिचुएशन में कितना हो गया? एट्टी हो गया। और उसके एग्जीक्यूटिव में चेक बैंक चेक रखा अपनी जेब में और हरिद्वार चला गया, राइट। अब बैंक को सपना थोड़ा ना आ रहा है, मेरे बैंक को सपना थोड़ी ना आ रहा है कि मैंने चेक इशू कर दिया। वहां बैलेंस कितना दिखा रहा होगा? एक लाख। बेटा ये वीडियो देख लेना इससे पहले वाली जो मैं और डिटेल में करा रहा हूं। एक लाख, तो बता यहां पर एट्टी हो गया, यहां वन, वन लाख हो गया, ये डिफरेंस आ गया। किस वजह से आया? इस चेक की वजह से आया कि नहीं आया? तो ये रीजन हुआ कि नहीं हुआ डिफरेंस का? हुआ कि नहीं हुआ? तो ये बताओ इस डिफरेंस को अकाउंटिंग भाषा में कैसे लिखा जाएगा? Cheque issued but not yet presented for payment, ये पेमेंट के लिए नहीं आया। बताओ मेरी बात समझ में आ गई? श्री? हाँ हाँ, पीबी पासबुक है बेटा। बैंक आप बताओ, अगर आप अपना खाता जमा कराओगे, कितने गई? अरे ये बैंक बेटा ऐसी हमें किताब बनाकर देता है, इसको बोलते हैं पासबुक। अगर जितने पैसे ये पासबुक बना के देता है कि बैंक ये रिकॉर्ड रख रहा है और हमें देता है कि आपके इतने पैसे जमा है। जैसे ये देख, अगर मैं ये कहता हूं कि मेरे एक लाख रुपए जमा है तो बिजनेस का राइट है आपके पास, तो वो क्या बोलेगा? आपका डेबिट बैलेंस है। और बैंक क्या बोलेगा? मैंने एक लाख रुपया देना है, तो क्या बोलेगा? लाइबिलिटी है उसके लिए, तो उसका क्रेडिट बैलेंस होगा। तो ये देख, बैंक ने यहाँ पासबुक लिखा है ना क्रेडिट बैलेंस, तुमने नहीं देखी? तुम भी देखो। यार तुम ना भाई वही कह रहा हूँ, ये हम अबे करोड़ नहीं सी आर लिखा है ये। हाँ वो अपने हिसाब से बात कर रहा है। भाई मैं एक सवाल तुझे रोकना चाहता हूँ। हम ये उस जमाने की बात कर रहे हैं, हम उस जमाने की बात कर रहे हैं जिस टाइम ना डिजिटल बैंकिंग होती थी, ना मोबाइल बैंकिंग होती थी, ना एसएमएस आते थे, सिर्फ किताबें होती थी। सुन लिया अब, देख लिया? अब रीजन दूसरा देख, ये ये मैं तेरे को पीडीएफ भेज दूँगा, अब टाइम ज़्यादा नहीं खराब करूँगा। दूसरा देख, एक लाख रुपए बैंक में जमा थे, पासबुक कह रहा है एक लाख जमा थे। अब हमने गोपाल मोबाइल स्टोर को माल बेचा था, उसने हमें थर्टी वन थाउजेंड का चेक दे दिया, और दिया किस दिन? At the end of the accounting period, इकतीस तीन बाईस को चेक दे दिया। जब उसने चेक दिया और मैंने सेम डे चेक बैंक में जमा करा दिया, राइट? समझ में आ रही है? तो राघव सुन ले अब, हाँ तो नोटबुक निकाल के कान इधर रखना यार। हाँ तो जब मैंने चेक जमा कराया तो मेरे, मैंने कैश बुक के बैंक कॉलम में टू गोपाल के नाम से इकतीस हजार रुपये जमा कर दिए कि नहीं कर दिए? आफ्टर this transaction मेरा बैलेंस हो गया वन थर्टी वन। अब ये तो नहीं कि बैंक में मैंने चेक जमा कराया और इमीडिएटली ये अलादीन का चिराग थोड़ी ना कि रगड़ा और पैसे आ गया, क्या हुक्म मेरे आका, ऐसा तो नहीं है। हर चीज को करने में टाइम लगता है। जैसे दही को जमाने के लिए, दूध को जमाने के लिए दही में कन्वर्ट करने के लिए चार घंटे लगते हैं। अगर चार घंटे से पहले दही जम ही नहीं सकता, अगर जमाने की कोशिश करेगा दूध भी फट जाएगा, दही भी खराब हो जाएगा। है, इधर आओ। तो ये देखो, अब जब ये चेक जमा होता है तो इसका एक प्रोसेस होता है बेटा। मेरा बैंक, ये उस टाइम की बात कर रहा हूँ, मेरा बैंक, ये तो फिजिकल चेक जो हम जमा कराते थे ये उसके बैंक में प्रेजेंट होता था, फिर वहाँ से उसके बैंक से प्रेजेंट होके मेरे बैंक में ये पैसा आता था। मैंने तो करा दिया इकतीस हजार रुपये का जमा, मेरे हिसाब से तो गया बेटा लड़ो मत, वन थर्टी वन। अब यहाँ वन थर्टी वन दिखा रहा है प्लस का और यहाँ दिखा रहा है वन लाख, दोनों में डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? ये डिफरेंस की वजह क्या थी? ये थर्टी वन का चेक था। तो इसे मैं अकाउंटिंग भाषा में क्या लिखूँगा? चेक डिपॉजिटेड या paid into bank but not yet cleared या क्रेडिट इन बैंक अकाउंट या पासबुक। बात तो सेम ही है। श्री समझ आ गई बात?
अरे कैश में दिया होगा तो कैश के कैश कॉलम में जाएगा ना, फिर तो ज़रूरत ही नहीं है। हम यहाँ रिकंसिलेशन किसका कर रहे हैं? अरे रुक जाओ भाई, पहले मुझे उसकी बात का जवाब दे। अगर कैश जमा होगा तो कैश तो बेटा सीधा जमा हो जाएगा ना, वो तो कॉन्ट्रा एंट्री हो जाएगी, वो तो इमीडिएट एक्शन हो जाएगा, इमीडिएट मेरी कैश। अब ये मत कहियो कि सर वो जो अकाउंटेंट था आपने उसे कैश दिया वो लेके भाग गया। वहाँ से जब चला, ऐसे ऐसे चला था ना वो, उसको पचास हज़ार दिए, उस वक्त तो बढ़ा दिए, पर वो साला बैंक पहुँचा ही नहीं, वो अपने गाँव पहुँच गया। <laughs> अब ये मत बोलियो। <laughs> इधर आ जा, अरे बात नहीं, इधर आओ। तो इसे बोलते हैं cheque deposit into bank but not yet क्या? Not cash. यहाँ पे क्या बातें हो रही हैं बैंकिंग ट्रांजेक्शन की, चेक वाली। हाँ कर ले, बात कर ले। तीसरी जब तक मैं बात कराता हूँ। तीसरा आ जाओ। मैंने शौकीन मैंने शौकीन सर से पैसे लेने हैं पंद्रह हज़ार रुपये। मैं बोल रहा हूँ सर फीस जमा करा दो। मैंने बोला कैश दे दे। कह रहा सर मैं सीधा आपके बैंक में जमा करा दूँगा। इसने मेरे से बैंक अकाउंट नंबर लिया और सीधा मेरे बैंक में पैसे जमा करा दिए और इसने मुझे नहीं बताया, मुझे इन्फॉर्म नहीं करा, क्योंकि ये उन दिनों की बातें हैं ना, जब तक जब ना तो मोबाइल हुआ करते थे और बैंक में जब ये पैसे जमा करा रहा था तो वहाँ कोई टेलीफोन तो लैंडलाइन हुआ करते थे। अब बैंक वाले से क्यों लैंडलाइन पे फ़ोन करने देंगे भाई, ये उनका रिश्तेदार लग रहा है क्या? तो इसने एक पंद्रह हज़ार जमा कराए, बैंक ने मेरा बैलेंस कितना कर दिया, एक पंद्रह कर दिया, पर मुझे तो पता ही नहीं है। तो यहाँ बैलेंस कितना दिख रहा है, एक लाख दिख रहा है। दोनों में डिफरेंस हो गया कि नहीं हो गया? किसकी वजह से हो गया? इस वजह से हुआ कि नहीं हुआ? तो इस ट्रांजेक्शन को क्या लिखा जाएगा? Directly deposit amount in in bank account by the customer. Direct client ने बैंक में पैसे जमा करा दिए। बताओ यहाँ तक अब समझ आ गया? राघव चले दित्ते आगे। हर्ष समझ आ गया ये?
यस सर।
Yes.
आइए आगे। सीबी पीबी। अब एक बात और को समझो, ध्यान से समझना। हर्ष कराऊं बेटा?
Yes sir.
अब अगली जो चीज मैं बताने जा रहा हूं उसके पहले ध्यान से सुनो कि वो है क्या चीज, क्या बला थी वो। आपको पता है electricity company, telephone company, mobile company आपको एक बिल भेजती है पोस्ट पेड का। चलो आपको नहीं, मैं मोबाइल की बात नहीं कर रहा, मैं इलेक्ट्रिसिटी की बात कर रहा हूं। आपके ऑफिस का बिजली का बिल आता है कि नहीं आता? आता है। पहले आप बिजली कंज्यूम कर लेते हैं, उसके बाद जितनी आपकी रीडिंग आती है उसके हिसाब से बिल आता है कि नहीं आता? राइट। ये बिल आ गया, लेट से ये बिल, ये नहीं, मैं अब दिखाई देता हूं आपको।
इधर आइए, ये आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है, राइट? दित्या समझ में आ रहा है बेटा?
Yes sir.
बात को समझो, क्या कह रहा है? अबे ये दूसरे सेंटर का है भाई, वो दूसरे वाला दिखाता हूँ, तुम तो कहोगे सर लूट रहे हैं, बिजली कंपनी खा रहे हैं। ये दूसरे सेंटर का है जहाँ पे कोई बैठता नहीं है। अबे हमारे वाला नहीं है, ये दूसरे सेंटर का ये, ये भी सोलह सौ तीस रुपये है ये। <laughs> मेरा सात हजार रुपये बिल आया बेटा। इधर देख, यहाँ रीडिंग भी दिख रही है, इधर देख, ये देख, सुन, ये बिल आ गया बिजली का। एनीवे यार तुम मजाक मत करो, ये बिल आ गया, आ गया जी। ये मेरे पीएन को दे दिया, मुंडू को दे दिया, केशव मुंडू को दे दिया। हमने अपना मुंडू रखा हुआ केशव, जिम्मी ने केशव को दे दिया। केशव को मैंने अपना मुंडू बना के रखा हुआ है, ऑफिस बॉय। और जब ये बिल इलेक्ट्रिसिटी कंपनी ने दिया, उस वक्त केशव खाना खा रहा था। सुन ध्यान से सुन, केशव खाना खा रहा था, उसने पी, उसने बिजली एग्जीक्यूटिव जो भी आता था, बिजली बाट, बिल बांटने वाला, उसने दे दिया, उसने रख लिया, उसने बिल ऐसे रख दिया, टेबल पे रख दिया, और वो अब वो खाना खा रहा है, अब वो खाना खा रहा है, और उस दिन उसकी बीवी ने जो सब्जी दी वो ग्रेवी वाली दी थी, सब्जी जो थी वो, अरे समझ ले यार, उसने जो, उसने जो सब्जी दी वो ग्रेवी वाली थी, और ये खटर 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 करके खा रहा था। इसने लंच ओवर कर लिया। अब इसके हाथ गंदे हो गए कि नहीं हो गए? तरी से हो गए। अब इसे टिश्यू पेपर नहीं मिला, इसे, इसे टिश्यू पेपर, इसने ये बिल पकड़ा ऐसे करके और बिल को डस्टबिन में फेंक दिया। कोई बात नहीं, बिल को ऐसे दित्या अपना टेस्ट, अपना डस्टबिन में इसको ऐसे टिश्यू पेपर यूज किया और फेंक दिया, फेंका रहने दे, फेंक दिया। अब बिल टाइम पे जमा नहीं हुआ, इलेक्ट्रिसिटी कंपनी वाले आ गए बिजली काटने। <laughs> अरे काट दिया भाई। सुन तो सही यार, बात को समझो, मजाक मत करो, मजाक मजाक में चीजें सीख जाओगे आप। दित्या मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
बिजली का कनेक्शन कट गया भाई, ऑफिस में अंधेरा छा गया, सारे काम बंद हो गए। किसकी वजह से? मुंडू की वजह से, मुंडू की वजह से। अब भाई ये समस्या तो हर महीने आ सकती है, तो अब इसका हल क्या निकला, सोल्यूशन क्या निकला? अरे भाई उस वक्त तो कट गया था ना, अरे यार एक बार बता, एक बार को तो बिजली का बिल कट गया ना, गई, ये तो गया काम से, इसको तो निकाल दिया, कंपनी से निकाल दिया। अब आगे से केशव जैसे प्रॉब्लम ना हो तो बैंक के अंदर एक फैसिलिटी होती है, that facility called standing instruction. हम बैंक को स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं कि ये मेरा कस्टमर आइडेंटिफिकेशन सीए नंबर है, अगर सतीश राम मोबाइल स्टोर के नाम से कोई बिल आता है बीएसईएस से और वो आप मेरे बैंक में प्रेजेंट होता है, तो आप बिना पूछे इसकी पेमेंट कर दीजिए। तो एक तो सबसे बड़ी बात, मुझे दोबारा ध्यान नहीं रखना पड़ेगा ड्यू डेट कब की है, कब आया, कब बिल मिला या नहीं मिला। सारा बोझ, सारा हल्का ऊपर का जितना स्ट्रेस हल्का हो गया कि नहीं हो गया। इसी तरह मेरी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी, आपको पता है मेडिकल इंश्योरेंस जो होती है आपकी, अगर वो एक दिन भी खत्म हो जाए तो आपके मेडिकल इंश्योरेंस आपकी फिर शुरू से होती है। जब भी कोई इंसान, कोई बिजनेसमैन मेडिक्लेम कराता है तो पहले दो साल उसकी जो क्रिटिकल बीमारियाँ होती हैं वो कवर नहीं होती। तीसरे साल में जाके उसे पथरी, हार्ट अटैक पर उसका इलाज के पैसे मिलते हैं, पहले दो साल में उसे नहीं मिलते। तो मेडिक्लेम के बारे में एक बीच याद रखना, उसका प्रीमियम ड्यू डेट पे पेमेंट हो जाना चाहिए। तभी जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियाँ हैं आपको एक महीना पहले रिमाइंडर देना शुरू कर देंगी, सर आपका प्रीमियम ड्यू हो गया है, सर आपका प्रीमियम ड्यू हो गया है। इसी तरह आपकी अगर गाड़ी का इंश्योरेंस होगा वो भी एक महीना पहले आपको फोन आने शुरू हो जाएँगे कि आपका प्रीमियम ड्यू हो गया है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए एक नया बैंकिंग में एक नया आपको एक फैसिलिटी दी गई कि आप बैंक को जाके बोल सकते हो कि अगर मेरे नाम से ये मेरे नाम से ये गाड़ी है, ये गाड़ी का नंबर है, अगर इसका इंश्योरेंस आता है तो आप इसकी पेमेंट मेरे अकाउंट से कर दीजिए। That is called standing instruction given to the bank for payment. तो अब जितनी भी हमारे बिल्स हैं वो इजीली वेंडर ने सीधा बैंक में प्रेजेंट कर दिए और बैंक ने पेमेंट कर दी। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? मसला मेरी बात समझ में आ रही है? अब मौत और बिल कब प्रेजेंट हो जाए पता ही नहीं होता, मानता ये बात? बिल कब आ जाए? अब बिल आया, बीएसईएस से बिल आया और पांच हजार रुपए का बिल आया, उसने पेमेंट कर दी। अब बैंक मुझे फोन नहीं करेगा कि सर आपका बिल आया मैं पेमेंट करूँ या ना करूँ, या बिल आने के बाद मुझे इंटीमेट करेगा, ऐसा कुछ नहीं करेगा, वो सीधा पे कर देगा। यहां बता बैलेंस कितना हो गया, 95, यहां बैलेंस कितना हो गया, एक लाख। ये डिफरेंस हो गया कि नहीं हो गया? ये इसकी वजह से हो गया कि नहीं हो गया? दित्या मेरी बात समझ में आ रही है बेटा?
Yes sir.
ये जो पांच हजार रुपए का डिफरेंस आया वो किस वजह से आया? क्योंकि मैंने बैंक को स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन दी हुई थी। तो इस ट्रांजेक्शन का नाम क्या होगा? द बैंक बीमारी नंबर क्या है? ये चार है, ये चार है ना, लिखो Standing instruction given to bank for payments. बताओ एंजल समझ आ गया कि नहीं आ गया? राघव चड्डा, <laughs> राघव बदवार, राघव चड्डा भी है एक। अरे देखते हैं एक तारीख की है कि नहीं है, उस दिन पता नहीं लाइट थी कि नहीं थी। भेजते हैं रुजा, देखते हैं। आठ बजे। चलूँ मैं आगे कराऊं यहाँ पर। क्या चीज? तो इसकी वजह से फिर मेरे को आगे जो, जो मैंने बिल, जो मेरा बिजली का कनेक्शन कटा वो कटेगा नहीं ना अब। आई नहीं तभी तो डिफरेंस आ गया। हम तो क्या कर रहे हैं, उन दोनों में जो डिफरेंस है उसको रिकंसाइल कर रहे हैं ना। हाँ तो बता, फिर वो चेक बाउंस हो जाएगा, जो पहले ले जाएगा वो बाउंस हो जाएगा चेक मेरा दूसरा। कोई बात नहीं, वो तो फिर आप उसके हिसाब से आपको दिमाग में पता नहीं है कि आपके अगर और चीज़ के लिए रखा है तो भैया यहाँ बिजली का बिल हर महीने आना है, तो आप बैलेंस मेंटेन करके चलोगे कि नहीं चलोगे? अब एक बार बता, अगर तूने आज तो तू इलेवंथ में है, तुझे मैं गारंटी कहता हूँ वोरा साहब, जब तेरी फेयरवेल आई होगी, आएगी ना और तीन महीने रह जाएँगे, तू तीन महीने व्रत रखना शुरू कर देगा और तू गारंटी कहता हूँ तू पंद्रह किलो वजन कम कर लेगा और जिम जाएगा, क्योंकि तुझे वहाँ स्मार्ट दिखना है मेरी तरह। समझ में आ रही है? अभी तूने जितना वजन बढ़ा रखा है ना, ये तू फेयरवेल से छह महीने पहले कम कर लेगा, और ये तू ही नहीं सारे करेंगे। उसमें girls and boys both are same. ये गेन करेगा, आर्यन गर्ग गेन करेगा, सरदार जी अपनी बढ़िया सी दस्तार बढ़िया सी बनाएँगे और ब्लीच ब्लूच कराएँगे। तू तो मुंडू है। <laughs> एनीवे, तो बताओ ये स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन गिवन, इसकी वजह से डिफरेंस आया कि नहीं आया? मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई सिंगला साहब? हर्ष समझ में आ गया?
Yes sir.
अब दूसरी चीजें बताता हूं स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन के बारे में। कंपनीज जो है, हम लोग शेयर्स में पैसा लगाते हैं। आज मैं आपको बताऊं, ट्वेल्थ के अंदर आप बीएसटी में पढ़ेंगे, हम इन्वेस्टमेंट करते हैं शेयर्स में। राम मोबाइल स्टोर ने शेयर्स में पैसा लगा रखा था। पुराने जमाने में जो शेयर होते थे वो फिजिकल फॉर्म में मिलते थे, वो फिजिकल फॉर्म में मिलते थे, हमें एक सर्टिफिकेट मिलता था, राइट दित्या?
यस.
आज हम शेयर अप्लाई करते थे, ट्वेल्थ में पढ़ेंगे हम। आज अगर हम कंपनी के शेयर्स खरीदना चाहते हैं तो हमें एक डीमैट अकाउंट खोलना होता है। खुलता है डीमैट अकाउंट। अरे अठारह साल के बाद खुलता है। हाँ अभी अगर तू खोलना चाहेगा तो तू अंडर गार्जियन खोलेगा। हाँ तेरे नाम से तेरे पापा खोल सकते हैं अंडर गार्जियन, पर पैसे वो लगाएँगे, पर अठारह साल के बाद तेरे नाम से खुल जाएगा। एनीवे ये हमारा मैटर नहीं है। हमने शेयर में पैसा लगाया, लगाना है। हम रिलायंस कंपनी के शेयर खरीदना चाहते हैं, तो हमें, हमने डीमैट अकाउंट खोलना है। अब फिजिकल फॉर्म में शेयर्स इशू नहीं होते, राइट? दित्या समझ में आ रहा है बेटा? हर्ष?
Yes.
Yes.
अब कंपनियाँ जब प्रॉफिट कमाती हैं, आपको तीन तरह के बिजनेस पढ़ेंगे इलेवेंथ के अंदर। Number one sole proprietorship, number two partnership और नंबर तीन कंपनी। आपकी बिजनेस स्टडी वाली मैडम करा देगी, ये करा दिया ना। तो तीन तरह के आइडेंटिटी होती है कि नहीं होती? एक होती है सोल प्रोप्राइटरशिप जो हम पढ़ रहे हैं, एक होगी पार्टनरशिप और एक होती है कंपनी। कंपनी के केस में क्या होगा, जब कंपनी अपना प्रॉफिट कमाती है तो कुछ प्रॉफिट का हिस्सा अपने सभी मेंबर्स को देती है, शेयर होल्डर को देती है। राम मोबाइल स्टोर ने रिलायंस के शेयर्स खरीद रखे थे, कंपनी ने डिविडेंड दिया, डिविडेंड डिक्लेयर करा और डिविडेंड पे कर दिया। अब जो डिविडेंड आता है वो कैश में नहीं आता। पुराने जमाने में क्या होता था कि आपको फिजिकल फॉर्म में आपको फिजिकल फॉर्म में आपको शेयर्स मिलते थे और फिजिकल फॉर्म में ही एक चेक आता था लिफाफे में बंद, जो आपके होम एड्रेस पे आता था। वो चेक आप जाके बैंक में जमा कराते थे, तब आपको डिविडेंड आपके बैंक में आ जाता था। आज की डेट में क्या होता है, आपके साथ जो डीमैट अकाउंट होता है आपका, जो उसके साथ जैसे आपके रोल नंबर के साथ आज की डेट में टेंथ में रोल नंबर आया था तो आपका आधार नंबर उसके साथ अटैच किया गया या नहीं किया गया? आपसे सारी डिटेल चेक की गई कि आपने फादर का नाम चेक कर लीजिए, अपनी मदर की नाम की स्पेलिंग चेक कर लीजिए, अपने नाम की स्पेलिंग चेक कर लीजिए, घर का एड्रेस देख लीजिए, आधार नंबर देख लीजिए, एडमिशन नंबर, एनीवे। तो इसी तरह जब आप डीमैट अकाउंट खोलते हैं तो आपके एक उसके साथ एक बैंक अकाउंट भी ओपन होता है। जैसे ही मैंने रिलायंस कंपनी के शेयर लिए और कुछ टाइम बाद अगर रिलायंस कंपनी ने डिविडेंड दिया तो वो डिविडेंड सीधा आपके घर नहीं आएगा, सीधा कहाँ आ जाएगा? आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा और इसकी इंफॉर्मेशन आपको 10 या 12 दिन बाद मिलेगी। तो बताइए, कैश बुक का बैलेंस था एक लाख रुपए, पासबुक का बैलेंस था एक लाख रुपए। अब रिलायंस कंपनी से डिविडेंड आ गया तो डिविडेंड कहाँ सीधा आ गया? आपके बैंक अकाउंट में आ गया। और नहीं तो अरे पहले आता था, तो अब डीमैट अकाउंट खुला, मैंने बोला नहीं उसके साथ आपका एक बैंक अकाउंट लिंक होता है, जैसे आपका आधार कार्ड लिंक होता है। तो ऐसे आपका थर्टी वन हंड्रेड का उन्होंने डिविडेंड दे दिया। तो आफ्टर दिस ट्रांजेक्शन आपका जो बैलेंस हो गया one lakh thirty one hundred हो गया, और यहाँ पर कितना रह गया? एक लाख। दोनों में डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया इस वजह से? दित्या मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
तो इस बीमारी का नाम क्या हुआ? डिविडेंड। इसी तरह बैंक आपके पैसे पर ब्याज देता है कि नहीं देता? चलो मैं वो बाद में, dividend credited in passbook, dividend credited in, ये इस बीमारी का नाम है कि नहीं है? यस और नो श्री, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोचर साहब समझ में आ गया? कोई डाउट यहां तक? दित्या कोई डाउट?
No sir.
अभी देखो बीमारी का इलाज तो मैं फटाफट कर दूंगा। आइए अब कैश बुक में आपके एक लाख रुपए जमा थे, पासबुक में भी एक लाख रुपए जमा थे। आपके इस पैसे पे बैंक ने ब्याज दे दिया, इंटरेस्ट अलाउ कर दिया। अब इंटरेस्ट तो अपने हिसाब से कैलकुलेट करती है वो, और ये आपको बताती नहीं कि हम किस दिन इंटरेस्ट देंगे। उसने आपको इंटरेस्ट अलाउ कर दिया पाँच सौ एक रुपये का। अरे यार इमेजिनरी फिगर बता रहा हूँ यार, पाँच सौ एक रुपये का इंटरेस्ट दे दिया आपने, आपका बैलेंस कितना हो गया? एक लाख। पर आपको पता है थोड़ी ना है, क्योंकि वो तो पासबुक में एंटर हुआ है। तो ये डिफरेंस पाँच सौ एक रुपये का आ गया कि नहीं आ गया? इस बीमारी को क्या बोलेंगे? इंटरेस्ट अलाउड या इंटरेस्ट क्रेडिटेड बाय बैंक। क्या कह रहा है ये? अरे सुन ले यार, तू पढ़ ले, ये नोट करो। प्रांशु बेटा देख ऐसे मत कर यार, अब प्लीज हंस मत। इंटरेस्ट अलाउड बाय बैंक, यहां तक कोई डाउट किसी को? हर्ष यहां तक कोई डाउट?
No sir.
Copy कर लिया ये। आइए कैश बुक पासबुक प्लस एक लाख प्लस एक लाख। आपने कोई बैंक से कोई सुविधा ली, कोई आपने सर्विस ली, उसने उसके सर्विस चार्ज लगा दिए। जैसे आपने चेकबुक ली, आपने चेकबुक मंगाई, कोरियर से चेकबुक आई, चेकबुक आपको मिल गई, बैंक ने आपके अकाउंट से पैसे काट लिए, उसने बैंक ने आपसे दो सौ रुपये काट लिए, आपको थोड़ा ना बताएगा वो दो सौ रुपये काट लिए, काट लिए, यस। अब बताइए, अब आपका बैलेंस कितना रह गया? पर आपको तो पता ही नहीं है।
ये डिफरेंस इसकी वजह से आया कि नहीं आया? तो इसे क्या बोलेंगे? बैंक चार्जेस। बैंक चार्जेस किसने लगाए? Charge by bank. दित्या समझ आ गया बेटा ये भी?
Yes sir.
कोई डाउट? हाँ बेटा, हमने बैंक से कोई सुविधा ली, हमने बैंक से कहा हमें स्टेटमेंट चाहिए, स्टेटमेंट वो भेज रहा है, पर हम इतने निकम्मे हैं कि हमने वो स्टेटमेंट संभाल के नहीं रखी, राइट। अब हम बैंक स्टेटमेंट ले लेंगे, हमारे नौकर थोड़ी ना है कि बार बार आपको जो स्टेटमेंट भेज रहा है उसको दोबारा से आपको दोबारा चाहिए। आपने कहा मुझे स्टेटमेंट चाहिए, आपको लगा उसने बोला चार्जेस लगेंगे, तो बैंक ने चार्जेस काट लिए, आपको बैंक स्टेटमेंट दे दी, बाद में आपके अकाउंट में दो सौ रुपये काट लिए, आपका बैलेंस कितना हो गया? पर आपके यहाँ तो आपको बताया ही नहीं गया। तो बताइए डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? ये डिफरेंस हो गया कि नहीं हो गया? इस डिफरेंस की वजह क्या थी ये? तो इसे क्या बोलेंगे? Bank charges charge by bank. मेरी बात समझ में आ गई आर्यन गर्ग? अब आ जाओ आगे, टीबी पीबी, कितनी बीमारियां हो गई बेटा? ये एक लाख रुपए, एक लाख रुपए जमा है। राघव फोन बंद कर दे बेटा। ये एक लाख रुपए, एक लाख रुपए जमा है, यस और नो? अब हमारे पास, हमारे पास तनिष आहूजा वाले हमारा अकाउंटेंट है, कैशियर है। हमारे एक लाख रुपए ऑलरेडी बैंक में जमा थे। मैंने फोन किया, तनिष एक काम कर, वो किसी कंपनी का चेक लगना है, तू जाके पचास हजार रुपये बैंक में जमा करा दे, पचास हजार रुपये बैंक में जमा करा दे। अब जब ये कैश जमा कराएगा तो सबसे पहले कैश बुक के बैंक कॉलम में कैश माइनस करेगा, राइट? करेगा कि नहीं करेगा? और बैंक में जाएगा और बैंक के कॉलम में ऐड करेगा, तभी तो निकलेगा। मेरी बात समझ में आ गई? जब इसने बैंक कॉलम में एंट्री करने बैठा तो वहां इस बंदे ने क्या कर दिया, पचास हजार की जगह कितना कर दिया, पांच हजार। बैंक कॉलम में कॉन्ट्रा, दित्या समझ आ रही है कि नहीं आ रही?
Yes sir.
मेरी बात समझ में आ रही है? इसने कैश बुक के बैंक कॉलम में जब कॉन्ट्रा एंट्री में बैंक कॉलम को बढ़ाना था पचास हजार से, इसने कितने से बढ़ा दिया, पांच हजार से, और बैंक में चला गया। बैंक का अकाउंटेंट था हमारा Pranshu Vora, he is a very genuine and genius person.
उसने उसने, इधर देख, उसने पचास हज़ार रुपये हमने जमा कराए, हमने पचास हज़ार रुपये जमा कराए, उसने पचास हज़ार रुपये पूरे लिख दिए। यहाँ बैलेंस कितना आ गया? एक लाख पाँच हज़ार, और यहाँ बैलेंस कितना आ गया? हमें सही नहीं करना, ये डिफरेंस आया कि नहीं आया? दित्या, ये डिफरेंस आया कि नहीं आया?
Yes sir.
पर ये किसकी मिस्टेक थी? हमारे ऑफ़िस स्टाफ की मिस्टेक थी कि नहीं थी? जिस वजह से Difference आया।
Yes.
हमें मिस्टेक, मैंने क्या बोला? बैंक रिकंसिलेशन मिस्टेक को ठीक नहीं करता है, मिस्टेक को एज it is लेने चलता है। इसके लिए एक अलग चैप्टर बना है, that is called rectification of error. <laughs> इसके लिए एक चैप्टर बना है that is called rectification of error, वो भी पढ़ेंगे। तो बताइए ये डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? तो क्या बोलूँगा इसको? एरर या error made by office staff. हो सकता है कि नहीं हो सकता ये? अब इसके बाद लास्ट बीमारी है हमारी ये, उसके बाद एक सवाल करेंगे, आपको पूरा याद आ जाएगा। समझ आ गया ये? अब एक लास्ट बीमारी है, यहाँ तक दित्या, हर्ष समझ आ गया यहाँ तक?
Yes.
Harsh
Yes sir.
आइए, ये कॉपी कर लिया आपने? कॉपी कर लिया ऑफलाइन वालों? आइए अब आ जाओ कैश बुक पासबुक। अब हमने तनिष आहूजा को कंपनी से निकाल दिया। भाई जब पचास हजार रुपए के पाँच हजार करेगा तो हमारी तो बैंड बजेगी। सुन, हाँ तुझे निकाल दिया, आगे सुन, आगे सुनो बेटा, आगे सुनो कहानी। अब एक लाख रुपए, एक लाख रुपए जमा है, एग्री करते हो? अब मैंने इस बार, मैंने कहा इस बार मेल अकाउंटेंट रखनी, फीमेल अकाउंटेंट रखनी है। <laughs> नहीं नहीं, ये तो, इसे तो हमने प्रमोशन देके हेड कैशियर बना दिया, क्योंकि he is a genius person, genius person. अब हमने इस बार राम मोबाइल स्टोर में अकाउंटेंट रखी एक लड़की, एक फीमेल अकाउंटेंट, और वो थी हमारी एंजल। नहीं नहीं सुन तो सही, एंजल, एंजल थी और very sincere, very discipline, office को टाइम पे आने, इसको तो निकाल दिया था। फिर एंजल को बोला गया बेटा एक काम कर, बीस हजार रुपए का चेक जम, बीस हजार रुपए जाके जमा करवा दे बैंक में। And very senior person, genius person.
सीनियर और जीनियस दोनों, सीनियर भी है मतलब काम में। सिंसियर हाँ सीनियर नहीं करूँगा हाँ सिंसियर। इधर देख, एंजल, इधर देख। अब इसे पता था कि भैया मेरी जगह, मेरी नौकरी जो लगी है, वो तनिष आहूजा जिसने ये गड़बड़ करी थी, उसकी वजह से लगी है। तो अब ये एक एक कदम फूक फूक के रखेगी। हाँ अब इसे बोला बीस हज़ार रुपए की कॉन्ट्रा एंट्री मार। इसने कैश बुक के, कैश कॉलम में बीस हज़ार रुपए माइनस किए दित्या यस और नो।
Yes
फिर गलती जो जो हुई थी तनिष आहूजा से, फिर ये वहाँ पर बड़ी आँखें गोल करके, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार। हाँ अब ये ठीक है। ये हो गए एक लाख बीस हज़ार। पर जो तनिष आहूजा राम मोबाइल स्टोर को छोड़ के गए थे, इन्हें इनके फादर की अप्रोच से ये किसी बैंक में कैशियर बन गए। <laughs> नहीं नहीं, सुन। यार बता, क्लास में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा? दित्या, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा?
yes sir.
हर्ष,
Yes sir.
अब हमारे तनिष आहूजा जी उस बैंक के कैश काउंटर पे बैठे हैं और एंजल काउंटर पे बीस हज़ार की पर्ची लेके अकाउंटेंट को दे रही है ऐसे, कैशियर को दे रही है और कैशियर ने तनिष आहूजा ने अपनी कान में ऐसे फ़ोन लगा रखा है। होता है ना, तू बैंक में जाता है कैशियर या तो कैंडी क्रश खेल रहा होगा। सुन तो सही, इसने ऐसे फ़ोन लगा रखा था क्योंकि इसे तो अप्रोच से नौकरी मिली थी। इसकी मैडम का फ़ोन आया हुआ था, आते वक्त केले ले आना, कल कंजके हैं। <laughs> आते वक्त केले ले आना, कल कंजके हैं, कंजके बिठानी है। और एक काम और करना, आते वक्त चुन्नियाँ भी ले आना। है? हाँ और दस दस की एक काम करो, कैशियर होगा आपके बैंक में ना, वो दस दस की गड्डी भी ले आना, कंजकों को बांटनी है। इतने में एंजल की इसने पर्ची पकड़ ली, फ़ोन ऐसे ही रखा हुआ है और अपना एंटर कर रहा है। एनीवे, अब ये देख, इसने फ़ोन ऐसे रखा हुआ और ये इसका कीबोर्ड था, कीबोर्ड से एंट्री कर रहा है। बढ़िया है। अब बता, हाँ तो वही तो कह रहा हूँ, या बताइए दोनों में डिफरेंस आ गया कि नहीं आ गया? मुझे डिफरेंस को ठीक नहीं करना, तो ये एरर किसने करी है बताओ? ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? एरर मेड बाय, हाँ हो जाएगा, पर बाद में ठीक हो जाता है बेटा वो। अरे बैंक अपने आप ठीक कर देगा जब वो शाम को ये कैश मिलाएगा या दो दिन बाद कैश मिलाएगा, इसका कैश ही नहीं मैच करेगा, वो अलग बात है। फिर ऐसा है इस केस में अगर तूने तीन लाख का फटाफट तूने कर लिए कैश खर्च कर दिए, पहली बात तो तुझे उस टाइम मैसेज थोड़ा ना आते थे, ये हम उन दिनों की बात करते थे जब एसएमएस नहीं आता था यार। तू तो बड़े होशियार बन रहा है, तो तू तो मतलब बैंक को पप्पू बना देगा। तो बेटा ऐसा होता है, बैंक तुम्हारा अकाउंट सीज कर देगा और तुम्हें जैसे ही बैंक में पैसे आएँगे, पहली बात तो ये बता कौन ऐसा करेगा? अगर हमें धंधा करना है तो भैया चोरी कहते हैं ना, शरीफ ताले जो होते हैं वो शरीफों के लिए होते हैं, चोरों के लिए नहीं होते। अब जमतारा जैसी सीरीज देखोगे तो ऐसी बातें करोगे। मेरी बात समझ में आ गई नहीं आ गई? जमतारा देखना अब तुम, बैंकिंग फ्रॉड देखना, नेटफ्लिक्स का पासवर्ड चाहिए इसको। मेरी बात दित्या समझ आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
अब ये हमने बीमारियाँ पढ़ ली कि कारण क्या क्या थे हमारे कैश बुक के और पासबुक में डिफरेंसेस के। राइट रीजन, राइट बेटा हर्ष समझ आ गया?
यस।
यार बात नहीं, अब समझ लो, अब हो भी, अब होगी बीमारी ठीक। बीमारी ठीक नहीं करेंगे, अब हम स्टेटमेंट बनाने जा रहे हैं। तो सिंपल सी भाषा में अगर बोलूं तो हमने सारी बीमारियों को एक बार जो अपने कॉपी में लिखी है एक बार जरा नजर मार लो, इतने में मैं असाइनमेंट खोलता हूं। नजर मारो, बात नहीं करना एक दूसरे के साथ। मैंने जितने आपको रीजंस फॉर डिफरेंस बताएँ प्लीज पढ़ लीजिए आप। इतनी जल्दी कैसे पढ़ लिए? इतनी जल्दी तो पन्ने नहीं पलटे जाते जितनी जल्दी तूने पढ़ लिए। पढ़ ले बेटा पढ़ ले।
आप लोगों ने एक बार पूरा ओवरव्यू कर लिए। एंजल बहन जी प्लीज़ अपना फ़ोन बैग में रख लीजिए, क्योंकि माहौल को ख़राब मत करिए, नहीं तो दूसरे भी जने फ़ोन खोल लेंगे। ठीक है, आप अच्छे एम्प्लॉई हैं बैंक के, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप भी फ़ोन ओपन कर लेंगे। आइए अब अब हम सवाल करेंगे। क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट, प्लीज़ आप ऐसे पढ़ लीजिए पहले। आप क्वेश्चन नंबर वन रीड करिए, मैं बताता हूँ कैसे करना, बनाना कैसे, आप रीड कर लीजिए। और यही क्वेश्चन होगा, जहाँ ये क्वेश्चन खत्म हो गया वहाँ आज की क्लास ओवर हो जाएगी। आप सिर्फ रीड करिए, पढ़ाऊँगा मैं, कराऊँगा मैं एक बार इंटरप्रिटेशन, इसकी व्याख्या मैं कराऊँगा कैसे पढ़ना है सवाल को। एक बार आप बस जनरल इंग्लिश पढ़ लीजिए, आप जैसे पढ़ते हैं। दित्या रीड कर लिया बेटा, श्री रीड कर लिया, कर ले। कोचर साहब एक को समझाया दूसरा उड़ गया। दित्या सवाल पढ़ लिया बेटा?
Yes sir.
अब हम एक एक शब्द को पढ़ेंगे और उसका इंटरप्रिटेशन करेंगे। सबसे पहले the balance of cash at bank as shown by the cash book of Amit and company. अच्छा, इससे पहले एक चीज बतानी है मुझे, वो एक चीज तो बताना भूल ही गया। अब देखिए यहां पर कैश बुक, ये उतारना बहुत जरूरी है आपको। पासबुक, जब मैंने बोला मेरे एक लाख रुपए जमा हैं, ये लिखा, ये लिखा मैंने, तो बताओ कैश बुक क्या बोलेगी? मैंने एक लाख रुपए बैंक से लेने हैं, बोलेगी नहीं बोलेगी? ये एक लाख कैश बुक का मतलब क्या है? कैश बुक कौन बनाता है? बिजनेस बनाता है। तो ये क्या बोलेगा? बिजनेस ने rupee one lakh बैंक से लेने हैं। तो बताइए ये इसकी एसेट हो गई कि नहीं हो गई? और एसेट के बैलेंस क्या होते हैं? डेबिट होते हैं कि नहीं होते? तो ये क्या लिखेगा? Debit balance as per cash book. Ditya, ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
कोई और कोई बेटा हर्ष समझ आ गया ये?
Yes sir.
बैंक क्या बोलेगा? मैंने राम मोबाइल स्टोर को एक लाख रुपए देने हैं। बैंक क्या बोलेगा? बैंक ने राम मोबाइल स्टोर को रुपीज वन लाख देने हैं। तो देने हैं तो क्या बन जाएगी वोरा साहब ये? लाइबिलिटी हो जाएगी। और लाइबिलिटी के बैलेंस क्या होते हैं? तो ये क्या बोलेगा? Credit balance as per passbook. Ditya, is it clear बेटा?
Yes sir.
इसको दूसरी भाषा में क्या बोला जाता है? अब बैंक रिकंसिलेशन बिजनेस बनाता है, अगर उसके पैसे प्लस में है, इसका मतलब वो फेवर, फेवरेबल बैलेंस है उसका, भाई पैसा है, है यूज करने के लिए है ना, तो इसे क्या बोल सकते हैं? इसे हम favourable balance as per cash book. और ये पॉजिटिव बैलेंस है कि नहीं है? ये देखो, ये एक लाख पॉजिटिव है कि नहीं है दित्या? दोनों ही एक लाख एक लाख लिखेंगे, पॉजिटिव बैलेंस है कि नहीं है? तो इसे मैं क्या बोलूंगा? Favourable balance as per cash book या हाँ favourable balance as per passbook. मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तनिष आहूजा मेरी बात समझ में आ गई? शान समझ में आ गया? फेवरेबल मतलब मेरे बैंक में एक लाख रुपए जमा है, मेरे फेवर की बात है कि नहीं है? मैंने किसी का बोझा सर पे तो नहीं रखा हुआ है, मेरे अपने पैसे हैं। फेवरेबल में, फेवर मेरे फेवर में है कि नहीं है? तेरे जेब में अगर दस हजार रुपये होंगे तो तू अपने आप को कंफर्ट मानेगा कि नहीं मानेगा? तो फेवर मांगे, मा-, फेवरेबल है कि नहीं है तेरे लिए? इसे फेवरेबल भी बोलते हैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से। Is it clear Ditya, समझ आ गया ये?
Yes sir.
अब आपको पता है ये वाला कॉलम बार बार बता रहा हूं, ये कौन सा कॉलम होता है? बार बार बता रहा हूं, ये कैश बुक का कौन सा कॉलम होता है? बैंक कॉलम होता है। ये कैश बुक का कौन सा कॉलम होता है? बैंक कॉलम होता है। समझ आ गया बेटा वंश? शौकीन सर समझ आ रहा है ये? ये बात समझ में आ गई, राइट? और आपको पता है बैंक बैलेंस नेगेटिव भी हो सकता है, बैंक बैलेंस तो ये भी तो हो सकता है कि मैंने बैंक के, मैंने बैंक के पचास हज़ार रुपए देने हो तो नेगेटिव बैलेंस हो सकता है, नहीं हो सकता? क्योंकि कैश बुक का ये कौन सा कॉलम है? बैंक कॉलम है, राइट? ये क्या है? तो यहाँ पासबुक का भी तो नेगेटिव बैलेंस हो सकता है, नहीं हो सकता? जो मैंने आपको दिखाया है, वो डेबिट लिखेगा, नहीं लिखेगा? क्योंकि यहाँ पे माइनस पचास हज़ार का मतलब क्या है? यहाँ पे माइनस पचास हज़ार का मतलब क्या है? बिज़नेस, इसका मतलब ओवरड्राफ्ट है कि नहीं है? नेगेटिव बैलेंस ओवरड्राफ्ट कहलाता है कि नहीं कहलाता? ये चीज़ हमने डिस्कस करी है कि नहीं करी? और ओवरड्राफ्ट आपकी क्या होती है? लाइबिलिटी होती है कि नहीं होती? तो लाइबिलिटी के बैलेंस क्या होते हैं? क्रेडिट होते हैं कि नहीं होते? तो आप क्या लिखोगे? इसका मतलब क्या है? बिज़नेस ने बैंक को रुपीज फिफ्टी थाउज़ेंड देने हैं, तो ये आपकी वोरा साहब लाइबिलिटी बनेगी नहीं बनेगी? और लाइबिलिटी के बैलेंस क्रेडिट होते हैं, तो मैं क्या लिखूँगा? Credit balance as per cash book. कोई डाउट? और पासबुक क्या बोलेगी? बैंक ने राम मोबाइल स्टोर से रुपीज फिफ्टी थाउज़ेंड लेने हैं, तो ये एसेट बनेगी कि नहीं बनेगी? तो ये क्या बोलेगा? Debit balance as per passbook. और जो आपका नेगेटिव बैलेंस होता है बिज़नेस के लिए अनफेवरेबल बैलेंस होता है कि नहीं होता? तो इसके केस में और क्या लिख सकते हो? Unfavourable balance as per cash book या overdraft as per cash book, ऐसे यहाँ पे भी लिख सकते हो। अनफेवरेबल नेगेटिव बैलेंस हो तो अनफेवरेबल ही होगा बेटा। जब पॉजिटिव फेवर हो कोई बात नहीं, वो अनफेवरेबली बोला जाता है, क्योंकि बैंक रिकंसिलेशन कौन बना रहा है? बिज़नेस। तो बिज़नेस के लिए तो अनफेवरेबल है ना ये, तो क्या बोलेगा? Unfavourable balance as per passbook या ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। दित्या ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
हर्ष जैन समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
कोई डाउट यहां तक? क्योंकि जब हम बैंक रिकंसिलेशन स्टार्ट करेंगे तो हमें सबसे पहले ये चीज पता होनी चाहिए। और ये कौन से बैलेंस होंगे? ये वाले बैलेंस कौन से होंगे? प्लस। वसला ये बैलेंस कौन से होंगे? प्लस। और ये वाले कौन से होंगे? ओवरड्राफ्ट वाले। हर्ष समझ आ गया कि नहीं आ गया?
हर्ष, समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
चलें आगे अब। हो गया ये overdraft balance as per passbook, आ गया समझ में? राघव कोई दिक्कत? अब हम करेंगे पहला सवाल, फाइव पांच मिनट में हो जाएगा। जिस चीज को हमने करने में डेढ़ घंटा लगाया, कहते हैं ना जूस अब निकल के आएगा छोटे से इतने गिलास के अंदर। भाई आदमी ने पहले पौधा लगाया, फिर फल आया, अब जूस इतना ही निकलेगा उसका। अब हम सवाल को पढ़ेंगे। आपने सवाल को रीड कर लिया, लिखा है the balance of cash at bank as shown by the cash book Amit and company on thirty first March two thousand forty two hundred. अब हमें यह नहीं पता this forty two hundred either positive और नेगेटिव, यानी कि आइदर डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस, राइट दित्या?
Yes sir.
कि ये बयालीस सौ रुपये मैंने बैंक को देने हैं या बैंक से लेने हैं। जब कुछ भी नहीं लिखा होता तो बी पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव बैलेंस मानना। तो बाय डिफॉल्ट ये कौन सा बैलेंस होगा? अब प्लस बैलेंस होगा, तो प्लस बैलेंस को क्या बोलते हैं? Debit balance. हमें कैश बुक का, कैश बुक के बैंक कॉलम का बैलेंस हमें दे रखा है। हाँ हाँ कराएंगे, एक साथ मत करेंगे। उसके बाद कुछ ट्रांजेक्शन दे रखी है और मुझे क्या बनाना है? Bank Reconciliation Statement बनानी है। अब देखिए मैं बनाता हूं कैसे बनती है, ये दिखा रहा हूं मैं आपको। Question number one, bank reconciliation statement as at thirty first March eighteen, ये इसका फॉर्मेट बनेगा। कोई डेबिट नहीं, कोई क्रेडिट नहीं, क्योंकि ये स्टेटमेंट है, it's not a ledger. Ditya समझ आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
अब एक चीज याद रखना, आपको सवाल में बैलेंस किसका गिवन है? कैश बुक का बैलेंस गिवन है कि नहीं है? यस और नो। देखिए एक जिंदगी का नियम है, मैं घर से चलता हूं तो सेंटर पहुंचता हूं और सेंटर से चलता हूं तो घर पहुंचता हूं, बीच में कहीं मटर गश्ती नहीं करता, राइट, ऑफिशियली। <laughs> तो इसी तरह अगर सवाल में मुझे कैश बुक का बैलेंस दिया होगा तो मैं कहां पहुंचूंगा?
पासबुक पे पहुंचूँगा। और अगर पासबुक का बैलेंस दिया होगा तो कहाँ पहुंचूँगा? कैश बुक पे। राइट दित्या? ये सवाल की नेचर पे डिपेंड करता है कि हमें क्या दिया हुआ है। और अगर हमें दोनों बैलेंसेस दे रखे हैं, कैश बुक का और बैंक पासबुक का, तो मेरी मर्जी है कि मैं कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ खत्म करूँ। Right Ditya? Right Harsh?
Yes sir.
तो यहाँ पर अभी फिलहाल मुझे किसका बैलेंस दिया हुआ है? कैश बुक का बैलेंस दिया हुआ है। तो मैं यहाँ लिखूँगा, पहली एंट्री लिखूँगा, ये कौन सा बैलेंस था? पॉजिटिव का बैलेंस था कि नहीं था? उसे मैंने दो मिनट पहले बताया, ये कौन सा बैलेंस कहलाएगा अकाउंटिंग लैंग्वेज में? डेबिट बैलेंस। ये कौन सा बैलेंस कहलाएगा? तो मैं लिखूँगा debit balance as per, very good. और पॉजिटिव वाले में कितना लिख दूँगा? चार हजार दो सौ। राइट? ये तो सिर्फ मैंने बैलेंस को कॉपी पेस्ट किया है। राइट दित्या, राइट हर्ष, ये कॉपी पेस्ट किया है सिंगला साहब मैंने।
यस।
अब आपको अब मैं इलाज बताने जा रहा हूं, एक मिनट में इलाज हो जाएगा खत्म। जब भी आपको बैंक रिकंसिलेशन का सवाल आएगा और आपने कैश बुक से शुरू किया और आपका टारगेट क्या होगा? पासबुक, तो आप रफ में जो भी चीज, जिस जो भी चीज, सवाल जैसा भी हो, यहां पर किताबों के अंदर कम से कम छत्तीस सौ केस बना दिए गए हैं। हम कोई केस में डिफरेंस केस स्टडी नहीं बना रहे, कोई केस में इसको सेग्रीगेट नहीं कर रहे हैं दित्या हम, राइट?
Yes sir.
हम सिर्फ कॉन्सेप्ट को लेके चलेंगे, हम सिर्फ कॉन्सेप्ट को लेके चलेंगे हर्ष। किताबों के अंदर जो दे रखा है, व्हेन ये is given तो ये गिवन, ये गिवन तो ये गिवन, दिमाग का दही बना देते हैं ये। हमें इस तरह से करने की जरूरत नहीं है। और आपको गारंटी कहता हूं, आप सवाल आपका आठ नंबर का सवाल आएगा और एक भी एंट्री गलत नहीं होगी। और आपके स्कूल के बच्चे आपसे पूछेंगे कि आप बैंक रिकंसिलेशन में आपका पूरे नंबर कैसे हैं और आप कैसे कर लेते हो। हमारी तो दो चार एंट्रियां गलत हो जाती हैं। प्रोवाइडेड कि आपको जीपीआरएस लोकेशन पता होना चाहिए और जो आज मैं ये करा रहा हूं ये पता होना चाहिए। जीपीआरएस लोकेशन कि भैया बीमारी क्या है, अब वो तुझे बुखार है तुझे पैरासीटामोल दूँगा कि नहीं दूँगा, है, या लूज मोशन की गोली दे दूँगा तेरे को। अबे तेरे को कह रहा हूं मैं भाई शौकीन, इधर आ। यानी वे मेरी मर्जी है, मुझे सवाल में जो इंफॉर्मेशन गिवन होगी मैं उस पर चलूंगा। इस सवाल के अंदर मुझे कैश बुक का बैलेंस गिवन है, मुझे पासबुक का बैलेंस गिवन नहीं है, तो मेरी मजबूरी है कि मैं कैश बुक से चलूंगा, राइट? और कहां पहुंचूंगा? पासबुक पे, राइट आर्यन गर्ग? अब जो चीज आपने फाइंड आउट करनी है वो आपका टारगेट है कि नहीं है? टारगेट हमेशा आपके राइट हैंड पे होगा, टारगेट हमेशा आपके राइट हैंड पे होगा। ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ये आपका क्या है?
टारगेट पॉइंट, ये आपका क्या है? टारगेट पॉइंट। या महाभारत के हिसाब से ये क्या है आपकी? महाभारत में द्रौपदी को स्वयंवर में जीता गया था, तो सुन तो सही, अर्जुन को बोला गया था कि भाई ऊपर छत पे मछली रोटेट कर रही होती है और उसकी पिक्चर जो है वो पानी में दिख रही होती है, और उसे बोला था कि पानी में आपने उसकी मछली को देखना है और ऊपर तीर चलाना है और आंख उसकी फूट जानी चाहिए। राइट दित्या, ये था कि नहीं था?
Yes sir.
तो वो अपने टारगेट के लिए बड़ा ही सतर्क था कि नहीं था? हाँ भाई, मुझे ये स्वयंवर जीतना है, मुझे द्रौपदी को जीतना है। तो ये टारगेट पॉइंट को याद रखना। उसमें जाते हो, अगर आप आर्मी में जाते हो, टारगेट दिया जाता है कि आज इतने सैनिक मारने मारने हैं। शहनशाह फिल्म देख, कौन सी फिल्म आई थी? शेरशाह देखी थी ना? कि भैया मैंने जाना ही जाना है। टारगेट, जिंदगी में हमेशा टारगेट बना के चलोगे तो सीधे चलते रहोगे, नहीं तो बिखर जाओगे रास्ते में ही। राइट हर्ष, समझ में आ गया? ये मेरा टारगेट पॉइंट है, that is PB, that is called मछली की आंख।
Yes sir.
और अगर दिल्ली वाली फीलिंग लेके आऊं तो कहोगे भैंस की आंख। वो देखी थी ना आलिया भट्ट की, आलिया भट्ट की एक ऐड थी कि नहीं थी मेक माई ट्रिप के ऊपर, देखी है, जिसमें वो कहती है कि मैं बताती हूँ ये दिल्ली का है कि नहीं है। वो कहता है ये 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 मिल रहा है, वो कह रहा है भैंस की आँख, कह रहा है दिल्ली का है ये। देखना ये यूट्यूब पे आ देखना, मेक माई ट्रिप बाय रणबीर, किसकी थी यार? रणबीर सिंह, हाँ रणवीर सिंह की, राइट। अब देखिए ये आपकी क्या है, इधर देखो, हम सीबी से शुरू होंगे और टारगेट पॉइंट पे क्या है, पीबी है। अब हम ट्रांजैक्शन पढ़ेंगे, ट्रांजैक्शन का जीपीआरएस देखेंगे और जीपीआरएस लोकेट करने के बाद एक मिनट में मैं आपको आंसर दे दूंगा। चलिए दित्या चलाऊं, करूं आगे बेटा हर्ष?
Yes sir.
Yes sir.
आइए अब जरा हम पहली ट्रांजैक्शंस को पढ़ते हैं। Cheque sent for collection amounting to rupees 3200 has not been cleared by bank so far. यानी कि हमने चेक जमा करा दिया पर बैंक में क्लियर होके नहीं आया। तो इसका जीपीआरएस कहां होगा, कैश बुक में होगा कि नहीं होगा? और कैश बुक में रिसीट साइड में होगा या पेमेंट साइड में होगा? दित्या बताएगी। दित्या
Yes sir.
ये पे, ये कैश बुक में प्लस वाले डेबिट साइड में होगा, रिसीट साइड में होगा या पेमेंट साइड में होगा?
Sir payment.
पेमेंट में नहीं बेटा, चेक सेंड फॉर कलेक्शन के लिए भेजा हमने, चेक जमा कराया हमने।
हाँ यस सर, रिसीट में।
दित्या मेरी बात समझ में आ गई?
Yes sir, yes.
Cheque send for collection का मतलब होता है cheque deposit into bank for collection.
रुक जाना, नहीं नहीं, चेक सेंड फॉर कलेक्शन बत्तीस सौ रुपए का has not been cleared by किसने, बैंक में क्लियर होके नहीं आया, बैंक में पैसा नहीं आया और फाइनेंशियल ईयर एंड हो गया। तो आपका जीपीआरएस कहां होगा? यहां पर प्लस बत्तीस सौ होंगे कि नहीं होंगे? दित्या समझ आ गया कि नहीं आ गया? बत्तीस सौ रुपए प्लस होंगे कि नहीं होंगे?
Yes sir.
और यहां क्या होगा? यहां तो आया नहीं, इसका मतलब जीरो है। तो हमें टारगेट देखना है, टारगेट पे जीरो होगा तो जीरो बनेंगे, टारगेट पे हीरो होगा तो हीरो बनेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? टारगेट पे जीरो होगा तो जीरो बनेंगे, बार बार बोलूंगा, और टारगेट पे हीरो होगा तो हीरो बनेंगे। टारगेट पे क्या है? अब इन, इसको मुझे क्या करना है? जीरो बनाना है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो मैं क्या करूंगा यहां पर, ये मेरा आंसर है, माइनस में बत्तीस सौ। दित्या मेरी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई?
Yes sir.
मेरी बात समझ में आ गई? हाँ नहीं, अब बत्तीस सौ आ गया। ये हमारा प्लस का कॉलम है, ये मेरा माइनस का कॉलम है। मैं माइनस के कॉलम में बत्तीस सौ लिख दूं और यहां लिख दूं लेस। इस बीमारी का नाम क्या था? Cheque deposit into bank but not yet cleared. Note करो पहले, ये पहली स्टेटमेंट नोट करो, बताओ समझ आई कि नहीं आई? दित्या आप समझ आ गई कि नहीं आ गई? वसला समझ आ गया बेटा? ये Angel, आपको लोकेशन पता होनी चाहिए कि कहाँ है।
Yes sir.
अभी बेटा पहला सवाल किया है, यहां पर सिर्फ आपको लोकेशन ही नहीं पता लगती, थोड़ी लैंग्वेज का उसमें मार है, मैं समझाऊंगा धीरे धीरे करके। पहला सवाल है ये। सिंगला साहब समझ आ गया कि नहीं आ गया? तनिष समझ में आ गया? हर्ष समझ में आ गया बेटा?
Yes sir.
ये मेरा आंसर हो गया कि नहीं हो गया? कोई डाउट? गर्ग साहब कोई डाउट? राघव, शौकीन सर, आठ नंबर की बैंक Reconciliation आती है और फ्री के नंबर हैं ये। कॉपी कर लिया बेटा ये हर्ष?
Yes sir.
चलिए अब हम दूसरी ट्रांजैक्शन को पढ़ते हैं। फिर मैंने लिखा, क्या लिखा? सीबी पीबी। जहां मैं पहुंचना चाहता हूं वो मेरे राइट हैंड साइड पे लिखेगा। अगर मुझे पासबुक का बैलेंस दे रखा होगा तो मैं यहां पीबी लिखूंगा, टारगेट क्या होगा? सीबी, राइट। तरीका यही रहेगा। दूसरी ट्रांजैक्शन पढ़ो।
चेक इशूड, इशू का मतलब होता है चेक इशू किया, यानी कि चेक लिखा, और जो चेक इशू करते हैं वो पेमेंट के लिए ही करते हैं, राइट देते हैं, रिसीव के लिए तो चेक इशू करते नहीं है।
Yes sir.
Clear है ये बात? चेक इशू हमेशा पेमेंट के लिए ही करते हो, रिसीव के लिए तो नहीं चेक इशू करते, वो तो चेक रिसीव करते हैं। क्योंकि कल को केशव जी पूछेंगे सर चेक इशू में पैसा आता है कि पैसा जाता है? बता, यही तेरे मन में बात चल रही थी नहीं चल रही थी? चल रही थी नहीं चल रही थी? नहीं चल रही थी तो दो दिन बाद चलती। ये क्या लिखा है? चेक इशूड। चेक इशू का मतलब होता है पेमेंट। सुन तो सही, cheque issued but not yet presented for payment दो हजार रुपए। जब हमने चेक इशू किया तो कैश बुक का बैंक कॉलम क्रेडिट में किया कि नहीं किया एंट्री? वो हमारी पेमेंट साइड होती है कि नहीं होती? उससे मेरा बैंक क्या हो जाता है? गिर जाता है। तो यहां पर इसकी लोकेशन कहां होगी? सीबी में माइनस दो हजार होगी कि नहीं होगी? एंजल माइनस दो हजार होगी कि नहीं होगी? ईशान समझ आ गया कि नहीं आ गया? दो हजार होगी कि नहीं होगी सुखबीर? पर यहां क्या है, मुझे कहां पहुंचना है? जीरो पे पहुंचना है। मैं क्या कह रहा हूं, टारगेट पॉइंट को देख, आजू बाजू मत देख, मछली की आंख की तरह देख। यहां जीरो है तो जीरो बनूंगा, हीरो है तो हीरो बनूंगा। यहां जीरो है तो मुझे यहां क्या करना पड़ेगा? ये मेरा आंसर आ गया। प्लस वाले कॉलम में दो हजार रुपये लिख दूं और यहां लिख दूं add cheque issued but not yet presented for payment. Ditya बेटा समझ आ गया? हर्ष समझ आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
कोई डाउट यहां तक? कोई डाउट यहां तक? पक्का? केशव यस और नो? तू लिख क्यों नहीं रहा? ओ यार ये मतलब थोड़ा ना पीडीएफ भेज दूंगा तो। चल समझ आ गया तेरे को ये? कैश बुक के बगैर नहीं होगा। जब तक कैश बुक अच्छे से नहीं, जब तक तुझे यही नहीं पता लगेगा कि इसकी एंट्री हुई कहाँ है, हैं? जब तुझे पता ही नहीं है कि मम्मी की बहन को मासी कहते हैं तो तू बुआ बुआ ही करता रहेगा उसे। अब तेरे को मैंने बोला ना भाई एक चीज से इंटररिलेटेड है। अब हाफ ईयरली के बाद बेटा अब, अब तोते उड़ने शुरू होंगे, शुरू हो चुके हैं। एनीवे यहां तक बात समझ में आ गई? राघव यहां तक बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत यहां तक? हर्ष, दित्या,
No sir.
आइए तीसरी ट्रांजेक्शन पढ़िए। ये एंट्री खत्म हो गई कोचर साहब, ये एंट्री खत्म हो गई मेरी। फिर मैंने नए सिरे से लिख दिया सीबीपीबी। आइए अब तीसरी एंट्री क्या कहती है? Bank charges hundred not entered in. जब बैंक चार्जेस लगाए हैं तो इसकी लोकेशन पासबुक में हुई होगी और बैंक चार्जेस से आपका बैलेंस माइनस हंड्रेड हो गया होगा, कम हो गया होगा। यस और नो? यस और नो एंजल, समझ आ रहा है? तो मेरी इसकी ट्रांजेक्शन कहाँ हुई होगी? यहाँ पर हुई होगी। यहाँ क्या है? मुझे कहाँ पहुँचना है? पासबुक पे। पासबुक पे ज़ीरो है तो ज़ीरो बनूँगा, हीरो है तो इस टाइम पासबुक में क्या है? माइनस हंड्रेड। यहाँ पर क्या है? ज़ीरो। मुझे इसे क्या बनाना है? इसे क्या बनाना है? जो यहाँ है, अरे जो है वो ही बनाना है ना, तो मैं यहाँ क्या कर दूँगा? माइनस हंड्रेड। जो यहाँ है, अगर मेरे तेरा गाल लाल है तो मैं अपने थप्पड़ मार मार के गाल लाल कर लूँगा, क्योंकि मुझे तनिष्क की तरह बनना है। हाँ जी, क्या कह रहा है? अपने मैं मारूँगा ना, अगर मुझे चाहिए कि मुझे तनिष्क जैसे गाल लाल करने हैं तो मैं अपने, मेरे गाल वैसे तो लाल हो नहीं सकते, अरे नहीं लगाने मुझे, मैं चांटे मार मार के लाल कर लूँगा। बेटा दस मिनट में तेरे को मैं भेज रहा हूँ, मेरी भी क्लास चल रही है, पाँच मिनट में ओवर हो जाएगी ये। हेलो, मैं पाँच मिनट में भेज रहा हूँ बेटा। देखो बेटा, अब ये मैंने क्या बोला, हमारा टारगेट क्या है यार, टारगेट को देखो तुम। आहूजा साहब टारगेट को देखो आप, शौकीन सर टारगेट को देखो आप। बेटा ऐसा है, अगर टारगेट नहीं देखेगा ना तो तू अगले पेपर में पास नहीं हो पाएगा। अब की बार हो लिया, अगली बार नहीं होगा। यहाँ ज़ीरो है, यहाँ हंड्रेड है, मुझे टारगेट पे कहाँ पहुँचना है? टारगेट पे क्या है? माइनस हंड्रेड, और यहाँ क्या था? ज़ीरो। मुझे क्या टारगेट पे बनना है? तो टारगेट पे अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो बनूँगा, हीरो है तो हीरो। यहाँ पर माइनस हंड्रेड बन रहा है तो माइनस हंड्रेड, वेरी गुड। दित्या समझ आ गया कि नहीं आ गया आंसर ये?
Yes sir.
तो ये मैं सौ रुपये यहाँ लिख दूँ नेगेटिव कॉलम में, और यहाँ लिखूँगा लेस। कोई दिक्कत यहाँ तक? नोट करो, कोई दिक्कत यहाँ तक? हर्ष समझ आ गया कि नहीं आ गया?
Yes sir.
भाई एक काम मैं तुम्हें बता रहा हूं आज, अगली क्लास में दो मिनट बाद मैं बाहर का शीशे का दरवाजा लॉक कर दूँगा और फोन कर दूँगा बंद। बाहर से बाहर ही चले जाओगे, क्योंकि हमारे कानों में मैं डाल लूंगा रुई कि मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा, और सब बच्चों के फोन कर दूँगा साइलेंट मोड पे, क्योंकि तुम बच्चे के फोन पे भी कर पाओ तो कोई ये ना कहे सर वो केशव बाहर खड़ा है, प्लीज उसे अंदर कर लो।
अरे मैं जर्नल बात कह रहा हूं, तुम्हें सात बज के पांच मिनट तक की पांच मिनट की टॉलरेंस दे रहा हूं। सात बज के पांच मिनट अट्ठावन सेकंड के ऊपर लॉक लगा दूंगा, क्योंकि दो सेकंड लॉक लगाने में लगेंगे। अरे मैं कल आगे की बात बता रहा हूं, पांच पांच मिनट तो कह रहा हूं, सात बज के चार मिनट उनसठ सेकंड पे मैं शीशे का लॉक बंद कर दूंगा। अब उस हिसाब से आपको सोचना है और फोन कर दूंगा बंद, क्योंकि आज जो मैंने बियर करा है, सब बच्चों ने बियर करा है, अभी तक मैं तुम्हें घर भेज चुका होता अगर तुम टाइम पे आ जाते। तो मैं को तो सवेरे से नौ नौ बजे से खड़ा हूं इन दोनों टांगों पे, और अभी भी देख रहे हैं एनर्जी। और जिस बच्चे का फोन आया था उसको भी क्लास देनी, बोला नहीं मैं पांच मिनट लेट देता हूं, उसको सवा आठ का टाइम दिया था मैंने मैंने आइए, अरे हाय हाय, ओ बस आ जाओ, अगली एंट्री पढ़ो। अगली एंट्री पढ़ते हैं हम। There was a credit of rupees two fifty in the passbook in respect of interest which was not recorded in, यानी कि बैंक ने ब्याज दिया तो इसकी जीपीआरएस लोकेशन पासबुक में होगी और वहां पे ब्याज दिया तो प्लस टू फिफ्टी होंगे। दित्या यस और नो?
Yes sir.
अरे रुक जा, यस हर्ष, हर्ष यस और नो?
Yes.
हाँ बोलो तनिष आहूजा आप क्या कह रहे हो? तो मैंने यहां लिखा, ये मेरी कैश बुक पासबुक थी, यहां पर ये जो जिस ट्रांजेक्शन हुई इसका जीपीआरएस कहां पे था? पासबुक में था 250, और यहां जीरो है, मेरे टारगेट पे 250 है, वो भी प्लस का। मैं बनना चाहता हूं 250 प्लस का, मतलब जीरो है तो जीरो बनूंगा, हीरो है तो वहां हीरो के लिए प्लस 250 बनना पड़ेगा, प्लस 250। ये आपका आंसर हो गया केशव, ऐड 250, और यहां लिखूंगा मैं ऐड ना इंटरेस्ट क्रेडिटेड बाय बैंक। कोई डाउट यहां तक तनिष? यहां तक बताओ, अभी तक चारों ट्रांजैक्शन में ईशान कोई दिक्कत आई अभी तक? बस जीपीआरएस पता होना चाहिए, बार बार बोल रहा हूं। हर्ष अभी तक कोई दिक्कत बेटा बैंक रिकंसिलेशन में?
No sir.
दित्या आपको?
No sir.
देखिए धीरे धीरे हमारी ये भी ट्रांजैक्शन हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई। अब आ जाओ fifth, the second last transaction. A customer deposited thousand rupees direct in our bank account, it was entered only in the, यही होना था। तो आप ये देखिए इसकी लोकेशन कहां होगी, मैंने लिखा सी बी पी बी यहाँ मेरे एक हज़ार रुपये जमा हो गए, यहाँ तो मुझे पता ही नहीं थे। तो मुझे कहाँ पहुँचना है? प्लस एक हज़ार पे पहुँचना है। तो जो टारगेट पॉइंट पे होगा मैं वही बनूँगा, वहाँ ज़ीरो है तो ज़ीरो बनूँगा, हीरो है तो सर बार बार क्यों बोल रहे हो? क्योंकि तुम्हें बार बार समझाना है। जब तुम एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होंगे तो तुम्हारी मेरी यही वाली जो बातें क्लासरूम की है, तुम्हारे वहाँ दिमाग में सर्कुलेट गूंज रही होंगी। दित्य आ गया समझ में ये अब?
Yes sir.
और एक बात और बोलता हूँ, ओपनली बोलता हूँ, जब रवि सर कराएँगे या तुम्हारा कोई भी टीचर बीआरएस कराएगा तो आँखों सॉरी कानों के अंदर कान बंद कर लेना। आप अपने इसी तरीके से करेंगे, वो करेंगे जी ऐसे ऐसे ऐसे। इस झूले के चक्कर में ना तुम्हारा झूला बन जाएगा। तुम्हें झूले नहीं बनना, झूले लाल नहीं बनना वहाँ पर। तुम्हें अपना आँख बंद कर मतलब कान बंद करके आँख खोल के कहना, मैडम हम आंसर निकाल देते हैं, हमें आपकी बात सुननी नहीं है। कहना, अगर आपसे टीचर पूछता है कि मुझे आंसर है? हाँ आपसे चेक, ये तो आप ना पीछे रफ में कर लेना ना। कहना, मैडम मैं आपको इंटरप्रिटेट नहीं कर सकता, पर आपको आंसर दे सकता हूँ। तो तू ऐसे करके दिखा दे, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। समझ रही है? बाकी मैं संभाल लूँगा। राइट? आइए लास्ट ट्रांजेक्शन कर रहे हैं हम। अरे इसमें हमने क्या किया था यार? Add directly deposit in bank by customer. Ditya मेरी बात समझ में आ रही है बेटा?
Yes sir.
कोई डाउट यहाँ तक? अब लास्ट ट्रांजेक्शन रह गई। As per underline the word standing instruction, याद है मैंने आपको बताया था स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन बैंक को दी जाती है कि तू पेमेंट कर दियो। है यार, हमने जनकपुरी क्लब में मेंबरशिप ली हुई है, उसकी फीस लैप्स ना हो जाए, हमारी मेंबरशिप कैंसिल ना हो जाए। हमने बैंक को बोल दिया भाई अगर जनकपुरी क्लब से क्लब की फीस आएगी, पंजाबी बाग क्लब की फीस आएगी, पेमेंट कर देना। यार पेमेंट ही तो बोला है। कल को पता लगा मैंने वहाँ पर डिजिटल वहाँ पे रखा कार्ड, वो कार्ड ही नहीं खुल रहा। कह रहा जी your your membership has been expired है, हैड बीन एक्सपायर्ड। तो मेरी तो झंड हो जाएगी। मैं चार जनों को लेके गया था विस्की पीने के लिए वहाँ, क्योंकि सस्ती मिलती है क्लब के अंदर। होती है कि नहीं होती? ये बातें बहुत जल्दी याद रहती हैं तुम्हारे को।
ओ भाई पीते नहीं है यार। एक बात बता, जिंदगी में तेरे को मैं एक बात बताता हूँ, नहीं नहीं, जिंदगी में एक बात बताता हूँ भाई, शादी तो एक करी है, पर तुम जैसों की कितनी भी शादियों में कुर्सियाँ तो डालूँगा ना मैं, तो तजुर्बा नहीं लूँगा मैं। ये हाई लेवल की बात है, जाटों को कम समझ में आती है ये एक्सपीरियंस। आइए, as per standing instruction of the Amit and company, the banker, the banker has made the following payment. उसने इंश्योरेंस प्रीमियम की पेमेंट दे दी छह सौ रुपए की और क्लब की फीस दे दी ग्यारह सौ रुपए की पेमेंट दे दी बैंक ने। तो इसका जीपीआरएस कहाँ होगा? पासबुक में ग्यारह सौ रुपए कम हो गए होंगे और कैश बुक वाले को तो पता ही नहीं है। राइट दित्या, मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
तो इसकी ट्रांजेक्शन कहाँ होगी? इधर देखो, ऐसे नहीं, देख ले पहले, ऐसे जल्दबाजी में मत बोल। यहाँ पर छह, यहाँ पर क्या था, एक छह सौ की पेमेंट करी और एक पाँच सौ की पेमेंट करी, कैश बुक वाले को तो पता ही नहीं है। यहाँ क्या था, जीरो, और यहाँ क्या था, माइनस ग्यारह सौ। मेरे टारगेट पे क्या था, मेरे टारगेट पे क्या था, माइनस ग्यारह सौ। मैं पहुँचना कहाँ सकता हूँ, माइनस ग्यारह सौ पे। यहाँ लिख दूँ, हर्ष समझ आ गया बेटा ये?
Yes sir.
अरे रुक तो जा, लिख तो दिया मैंने, यहाँ लिखूँगा लेस इंस्ट्रक्शन। अरे बस instruction, standing instruction given to bank. ये आपका क्वेश्चंस का काम खत्म हो गया कि नहीं हो गया? अब एक छोटा सा काम रह गया, बैलेंस निकालते हैं लेजर का जैसे। अब ये बताइए, इधर देखो, अब ये बताइए, तुम्हें तो कुछ नहीं करना, अब ये बताइए, हाँ? चल बे, अबे आ जाओ ऊपर। अब इधर देखिए आप, जहाँ बेटा इतना साथ दिया, दो मिनट का साथ और दे दो। इधर देखिए, अब आप इधर देखिए बेटा, आप सभी को दिख रहा है, दित्या दिख रहा है बेटा, हर्ष दिख रहा है
Yes sir.
आपके? ये प्लस की आइटमें है कि नहीं है? इनका टोटल कितना आ रहा है, सेवन फोर फाइव जीरो, और इसका टोटल कितना आ रहा है, राइट? इसका मतलब अगर मैं इसमें से इसको नेगेटिव करता हूं तो इसमें घटाता हूं तो क्या आंसर आएगा?
किसका? प्लस का आएगा। ध्यान से सुनो, प्लस का बैलेंस आएगा दित्या, एंजल प्लस का आएगा।
Yes sir.
ये प्लस का बैलेंस आपको क्या इंफॉर्मेशन देता है? ये प्लस का बैलेंस आपको क्या इंफॉर्मेशन देता है? ये प्लस का बैलेंस आपको 350 ये बताना चाहता है कि अभी प्लस का बैलेंस है, बैंक रिकंसिलेशन मैं बना रहा हूं, यानी कि बिजनेस बना रहा है, और ये प्लस का बैलेंस है, इसका मतलब प्लस का बैलेंस का मतलब है कि बिजनेस ने तीन हजार पचास रुपए बिजनेस ने three thousand fifty rupees bank से लेने हैं। और अगर ये नेगेटिव आता तो बोलते बिजनेस ने थ्री थाउजेंड फिफ्टी रुपीज बैंक को, ये फिफ्टी का मतलब है ये बैंक बिजनेस ने बैंक से पैसे लेने हैं, तो बैंक क्या बोलेगा, मैंने देने हैं। तो यहां पर जो ये आंसर आएगा थ्री फिफ्टी, इधर का टोटल कितना हो गया, ये देखो seven four five zero seven four, और मेरे को पता है ना I love pink, तो पिंक में मेरा बैलेंस ये आएगा कि नहीं आएगा यहां पर, ये देखो दित्या मेरी बात समझ में आ रही है बेटा, ये ये थ्री थाउजेंड फिफ्टी रुपीज मैंने यहां लिखा लिखा क्योंकि प्लस का ज्यादा था, ये देखिए ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, ईशान समझ में आ गया, क्योंकि इधर का टोटल कम था ना, तो बैलेंस यहां डालूंगा ना बेटा मैं, तभी बराबर आएगा, यस और नो।
Yes.
और ये थ्री फिफ्टी प्लस का बैलेंस आपको ये इंफॉर्मेशन देता है कि बिजनेस ने बैंक से थ्री थाउजेंड फिफ्टी रुपीज लेने हैं, तो बैंक क्या बोलेगा, मैंने देने हैं। तो यहां पर लिखा जाएगा, जो लास्ट आंसर होगा इस स्टेटमेंट के सामने लिखा जाएगा credit balance as per passbook, that is your final answer. इस करने के बाद, इसको करने के बाद आपको एट मार्क पूरे मिल जाएंगे। बताओ बैंक रिकंसिलेशन कुछ हद तक समझ आ गई कि नहीं आ गई? हाँ जी एंजल समझ आ गई? तो फिर एक काम करते हैं, आज परचेज बुक नहीं करते हैं, अगली क्लास में करेंगे, क्योंकि साढ़े आठ ऑलरेडी हो चुके हैं। एक तारीख वाली वीडियो भेजता हूं, तो आज की क्लास यहीं ओवर करें, ठीक है? ओके बेटा, बाय बेटा, thank you.